जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे journal entry की बात करेंगे और journal entry के साथ साथ आपको एक जो आपका नया चैप्टर है जिसका नाम है आपका लेज़र, तो journal entry और लेज़र दोनों चैप्टर को एक साथ हम क्या करेंगे, एक ही लेक्चर में आपके लिए रिवाइज कराएंगे। तो देखो, जब journal entry की आप बात करते हो तो journal entry को समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि journal entry करने का रूल क्या है, और उस रूल को समझने के लिए आपको ये जानना पड़ेगा कि journal entry में Account कितने तरीके के होते हैं। तो journal entry की जब आप बात करते हो तो journal entry में जो आपके Account का क्लासिफिकेशन होता है वो दो भागों में किया जाता है। एक जिसे आप नाम देते हो Personal Account का नाम देते हो, और दूसरा जिसे आप नाम देते हो इन Personal Account का आप नाम देते हो। ठीक है, तो एक हो गया आपका Personal Account और दूसरा क्या हो गया आपका इन Personal Account. जब आप Personal Account की बात करते हो तो Personal Account को हम तीन कैटेगरी में कन्वर्ट करते हैं, जिसमें जो सबसे पहला पर्स जो सबसे पहला पर्सन आता है जिसे हम नाम देते हैं आपका नेचुरल पर्सन। और नेचुरल पर्सन का मतलब क्या होता है कि नेचुरल पर्सन Account, मतलब राम का Account हो गया, श्याम का Account हो गया, विपुल मिश्रा का Account हो गया, आपका Account हो गया। तो अगर एक ऐसा Account जो किसी जीवित व्यक्ति का बनाया जा रहा है वो आपका क्या कहलाएगा, नेचुरल Account कहलाएगा। Then उसके बाद दूसरा होता है आपका आर्टिफिशियल Account. दूसरा आपका क्या होता है, आर्टिफिशियल Account. तो आर्टिफिशियल का मतलब ये होता है कि it is a created by the law, यानी जो जो आइडेंटिटी या जो एंटिटी आपकी क्रिएट की गई है, किसके द्वारा क्रिएट की गई है, आपकी लॉ के द्वारा क्रिएट की गई है, वो आपका क्या कहलाता है, आर्टिफिशियल कहलाता है। और तीसरा जिसे हम नाम देते हैं आपका रिप्रेजेंटेटिव का नाम देते हैं। ये क्या करता है कि रिप्रेजेंटेटिव होता क्या है कि ये ओरिजिनल ट्रांजैक्शन को हाइड करके अपने आ, क्या कहते हैं पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन में ये क्या करता है, दिखाता है। अभी आपको एग्जांपल की सहायता से मैं आपको समझा दूंगा। ठीक है, तो अगर किसी ने पूछा कि नेचुरल आपका पर्सन कितने Account में बढ़ते हैं, तो आप सीधा आंसर देंगे कि सर तीन तरीके के होते हैं, एक आपका नेचुरल है, दूसरा आपका क्या है आर्टिफिशियल है, और तीसरा क्या है आपका रिप्रेजेंटेटिव है। अब जब आप Personal Account की बात करते हो तो Personal Account अगर मैं ऐसे कहूं तो ध्यान से समझना, एक शॉर्टकट इसको समझाने का मैं आपको बता देता हूं कि Personal Account में आपका कैपिटल, और आपका लाइबिलिटी। ध्यान से सुनिएगा, ये दो शब्द बहुत ध्यान से सुनिएगा। क्या बोला मैंने आपका? कैपिटल और लाइबिलिटी। किसी ने पूछा कि Personal Account किससे रिलेटेड है, तो आप ये भी बोल सकते हो कि सर कैपिटल से रिलेटेड है और आपका किससे रिलेटेड है, आपके लाइबिलिटी से रिलेटेड है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब ठीक उसी प्रकार जब हम इन Personal की बात करते हैं बेटा, तो इन Personal Account आपका क्लासीफाई किया जाता है आपके Real Account से क्लासीफाई किया जाता है या फिर आपके Nominal Account से क्लासीफाई किया जाता है। Real Account से क्लासीफाई किया जाता है या किससे क्लासीफाई किया जाता है, आपके Nominal Account से। तो देखो Real Account जो कि आपकी बिजनेस की एसेट से डील करता है, बिजनेस की किससे डील करता है, वो आपके एसेट से डील करता है। क्लियर हो गया इतना पॉइंट। और जब आप Nominal Account की बात करेंगे तो Nominal Account बिजनेस के प्रॉफिट या बिजनेस के लॉस से डील करता है, या आप ये भी कह सकते हो कि ये आपके किससे एक्सपेंस और इनकम से क्या करता है, आपका डील करता है। ठीक है, तो Nominal Account किससे डील करता है, आपके प्रॉफिट और लॉस से डील करता है, और किससे डील करता है, आपका इनकम और एक्सपेंस से ये क्या करता है बेटा, डील करता है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा जी, इतना पॉइंट समझ में आ गया आपको। तो Account का क्लासिफिकेशन समझ में आ गया। अब यहाँ पर एक पॉइंट और मैं आपको बता देता हूँ, जब आप ट्रांजैक्शंस की बात करते हैं तो ट्रांजैक्शंस को हम लोग पांच भागों में क्लासीफाई करते हैं। अभी तक हमने Account को क्लासीफाई किया था, अब किसको क्लासीफाई करेंगे, ट्रांजैक्शन को क्लासीफाई करेंगे। और ये जो ट्रांजैक्शन है आपके Account के पैरेलल ही है। क्लियर हो गया बेटा जी। तो जब आप बिजनेस ट्रांजैक्शन की बात करेंगे तो बिजनेस ट्रांजैक्शन आपका कितने भागों में क्लासीफाई होता है, पांच, जिनमें सबसे पहला नाम आपका, आपका आता है कैपिटल ट्रांजैक्शन, दूसरा नाम आता है आपका लाइबिलिटी ट्रांजैक्शन, दूसरा नाम क्या आता है, लाइबिलिटी ट्रांजैक्शन। फिर उसके बाद तीसरा नाम आता है आपका इनकम ट्रांजैक्शन, फिर उसके बाद अगला नाम आता है आपका क्या, एक्सपेंस ट्रांजैक्शन, और लास्ट आता है आपका क्या नाम, आपका एसेट्स ट्रांजैक्शन। यानी इन पांचों ट्रांजैक्शन के अलावा कोई छठवां ट्रांजैक्शन आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। ठीक है, अब देखिए ये तो ट्रांजैक्शन के मैंने नाम लिख दिए। तो अगर हम बात करें कैपिटल लाइबिलिटी की बात करें तो ये आपका किस Account से रिलेटेड है? आप कहोगे कि सर ये तो अभी अभी आपने बताया कि सर ये Personal Account से रिलेटेड है। अगर हम एसेट्स की बात करें तो ये किससे रिलेटेड है आपका, किससे रिलेटेड है, Real से रिलेटेड है। ठीक है, ठीक है। और अगर हम इनकम की बात करें तो इनकम किससे रिलेटेड है, इनकम और एक्सपेंस किससे रिलेटेड है आपका, नॉमिनल से रिलेटेड है। बताओ अब समझ में आया कि नहीं आया, अब समझ में आ गया कि नहीं आ गया, पॉइंट क्लियर। अब एक चीज़ और देखिए, जब आप Personal Account के रूल की बात करते हैं तो Personal Account का जो रूल होता है उससे पहले आप ये जानो कि जो आपका ट्रांजैक्शन होता है वो दो साइड में रिकॉर्ड होता है।
एक साइड जिसे हम नाम कहते देते हैं डेबिट और दूसरा जिसे हम नाम देते हैं आपका क्या, क्रेडिट। यानी ट्रांजैक्शन हमें किस साइड में रिकॉर्ड करते हैं, दो साइड में रिकॉर्ड करते हैं, एक होता है डेबिट, दूसरा क्या होता है, क्रेडिट। तो रूल भी हमें डेबिट और क्रेडिट के अकॉर्डिंग ही याद रखना पड़ेगा। तो आप ये जानो कि जो अपोजिट है वही हमारा रूल है। कैसे? जैसे अगर मैंने यहाँ पे लिखा डेबिट द रिसीवर, तो इसका अपोजिट क्या होगा भाई? रिसीवर का अपोजिट क्या होता है? गिवर होता है। तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे? क्रेडिट द गिवर। तो ये हो गया आपका अपोजिट। ठीक उसी प्रकार अगर मैंने यहाँ पे लिखा debit all expenses and losses, expenses and losses, तो ठीक उसी प्रकार अगर आप क्रेडिट की बात करोगे तो क्रेडिट क्या होगा? All income and profit, all income and profit. बात क्लियर हो गई। Real की बात करेंगे तो Real में डेबिट क्या होगा? डेबिट व्हाट कम इन, यानी जो कुछ आएगा उसे हम किस साइड लिखेंगे? डेबिट साइड में। और जो कुछ जाएगा मतलब क्या होगा sir? What goes out, what goes out, ये क्या हो जाएगा आपका? Real Account हो जाएगा। बताइए, ये Personal Account के दोनों रूल, Nominal Account के दोनों रूल, Real Account के दोनों रूल आपको क्लियर हो गए कि नहीं क्लियर हो गए? पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। तो अगर ट्रांजैक्शन की बात करें तो ट्रांजैक्शन पांच भागों में बटेगा। Account की बात करें तो कितने भागों में बटेगा? तीन भागों में बटेगा। और अगर ट्रांजैक्शन के रिकॉर्डिंग की बात करें तो वो कितने भागों में होगा आपका? दो भागों में होगा, एक होगा डेबिट, दूसरा होगा क्या? क्रेडिट। बात समझ में आ गई बेटा? बात समझ में आ गई। अब चलिए, तो ये जितने भी रूल आपको बताए गए हैं ये आपके ट्रेडिशनल रूल थे। अब हम साइंटिफिक रूल की बात करेंगे। मतलब अगर journal entry करनी है तो ये डेबिट क्रेडिट ये तो याद रखना ही रखना है, लेकिन ये receiver, giver, what come in, what goes out, all expenses and losses, credit, ये सब नहीं याद रखना है। बल्कि मैं आपको एक सिंपल सा रूल बताता हूँ, उस सिंपल से रूल को आपको फॉलो करना है, ठीक है। और वो सिंपल सा रूल क्या है मैं आपको बताता हूँ बेटा, ध्यान देना। कैपिटल, लायबिलिटी, इनकम, ये तीनों एक बिरादरी। क्या बोला मैंने? कैपिटल, लायबिलिटी, इनकम, ये तीनों क्या आपके एक बिरादरी। और एक्सपेंस और एसेट्स, ये दोनों क्या आपके एक बिरादरी।
तो बिरादरी बिरादरी को मैंने क्या कर दिया, एक में रख दिया। तो रूल भी इनका क्या होगा, एक जैसा ही होगा। मतलब क्या है कि अगर इन तीनों बिरादरी में से कोई भी बढ़ता है, कोई भी क्या होता है, बढ़ता है, तो उस पर्टिकुलर बढ़ने वाली चीज को हम क्या करेंगे, कैपिटल कर, अ, क्रेडिट कर देंगे। क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। यानी कैपिटल बढ़ा क्रेडिट, लाइबिलिटी बढ़ी क्रेडिट, इनकम बढ़ा क्रेडिट। ठीक है सर, मान लो घटा तो, अरे तो घटा तो अपोजिट ना, अपोजिट क्या हो जाएगा, डेबिट। घटा तो क्या हो गया, अपोजिट, अपोजिट यानी डेबिट। ठीक उसी प्रकार अगर हम एक्सपेंस की बात करेंगे या इनकम की बात करें, सॉरी एक्सपेंस या एसेट्स की बात करेंगे, तो एक बात बताइए, क्या ये सेम रूल यहाँ पे भी होगा या इसी का जस्ट अपोजिट हो जाएगा? इसी का जस्ट अपोजिट हो जाएगा। मतलब क्या है सर, मतलब ये है कि अगर एक्सपेंस या एसेट्स बढ़ती है तो हम उसे डेबिट करते हैं, और अगर एक्सपेंस या एसेट्स घटती है तो हम उसे क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। बताओ इतनी बात समझ में आ गई? अगर आ गई है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करिएगा। ठीक है बेटा, आगे चलें, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। और साथ ही साथ आपसे एक और निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल को, अ, इसी चैनल का ऐप है, एप्लीकेशन है, उसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस लिंक के माध्यम से आप हमारे, अ, ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप ऑनलाइन ऑफलाइन बैचेस अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। चलिए फिर अब आगे बढ़ते हैं, यानी ट्रांजैक्शन की एंट्री सीखते हैं। तो देखो, जब आप ट्रांजैक्शन की एंट्री सीखेंगे तो उससे पहले आप लोगों को ये जानना आवश्यक है कि सर हम किस फॉर्मेट में उस ट्रांजैक्शन की एंट्री करेंगे, ये जानना आवश्यक है। तो सभी लोग हेडिंग डाल देंगे फॉर्मेट ऑफ journal entry. ठीक है, वैसे ये चीज़ें आप सबको पता है, लेकिन फिर भी आ, मैं आ, ये जानता हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने journal entry में कुछ नहीं पढ़ा है, तो इसीलिए मैं आपको शुरू से लेकर आखिरी तक बताऊंगा, एक एक चीज बताऊंगा। अगले डेढ़ घंटे में journal entry और लेजर आपको कंप्लीट करके दूंगा, ये वादा है मेरा। ठीक है, हम्म। तो फॉर्मेट ऑफ क्या बेटा, journal entry, format of journal entry. अच्छा, एक चीज मैं यहाँ पे बताऊं आपके लिए, एक सरप्राइज है। सर क्या सरप्राइज है? सरप्राइज ये है कि अगर मैंने आपको एक journal entry बताई, कोई भी journal entry बताऊंगा तो साथ ही साथ उसका लेजर भी बता दूंगा, साथ ही साथ उसका क्या बता दूंगा, लेजर बता दूंगा। इससे क्या होगा कि आपको अलग से लेजर पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपका लेजर ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? तो आपने हेडिंग क्या लिखा है sir, format of journal entry. तो फॉर्मेट ऑफ journal entry देखो, एक बहुत सिंपल सा फॉर्मेट है इसमें।
इसमें आप लोग तीन लाइन का बनाइएगा ज़्यादा से ज़्यादा। ये हो गया आपका डेट, देन उसके बाद ये हो गया हमारा पर्टिकुलर। पर्टिकुलर मतलब यहाँ पे हम ट्रांजेक्शन लिखते हैं। ये हो गया हमारा एल एफ, जिसे हम लेज़र फोलियो कहते हैं। फिर ये हो गया हमारा डी आर यानी डेबिट, और ये हो गया हमारा क्रेडिट यानी सी आर डॉट। लीजिए, बस यही फॉर्मेट है सर, इतना सिंपल सा फॉर्मेट। हाँ, इतना सिंपल सा फॉर्मेट। क्लियर हो गया बेटा जी। चलिए फिर तो फॉर्मेट हमारा बनकर हमारे सामने क्या हो गया, तैयार हो गया। नोट डाउन जल्दी से करेंगे। चलिए अब देखिए, सबसे पहले आपको रूल, अ, क्या याद रखना है। मैंने क्या बताया था कि capital income liability, capital income liability बढ़ेगा तो क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, घटेगा तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। एसेट्स और एक्सपेंस बढ़ेगा तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, घटेगा तो क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। तो इसी के अकॉर्डिंग अब हम आगे बात करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग स्टार दे के लिखिएगा journal entry regarding capital, journal entry regarding capital. तो देखो, जब आप journal entry करोगे तो मैंने आपसे कहा कि journal entry में दो ही इफेक्ट आपको देखना है, या तो बढ़ना या तो क्या आपका घटना, ठीक है। सबसे पहला point, increase of capital, increase of capital. अब सवाल ये उठता है कि सर इंक्रीज ऑफ कैपिटल मतलब कैपिटल कब बढ़ेगा, कैपिटल कब बढ़ेगा? तो भैया ओनर के द्वारा जब पैसा लाया जाएगा तो कैपिटल क्या होगा, बढ़ेगा। ओनर के द्वारा जब पैसा लाया जाएगा तो कैपिटल क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। और सर एक बात बताइए, decrease of capital, decrease of क्या, कैपिटल। अगर कैपिटल घटने की बात करेंगे, कैपिटल कब घटेगा, जब ओनर के द्वारा पैसा क्या किया जाएगा, विड्रॉ किया जाएगा। यानी अगर ओनर के द्वारा पैसा क्या किया जाएगा, बिजनेस में डिपॉजिट किया जाएगा, लाया जाएगा, तो हमारी कैपिटल बढ़ेगी। और अगर उसी ओनर ने पैसे को विड्रॉ कर लिया तो हमारी कैपिटल क्या हो जाएगी बेटा, घट जाएगी कि नहीं घट जाएगी, बताइए। समझ में आ गया कि नहीं आ गया, समझ में आ गया। अब देखो, मैं आपको एक छोटा सा रूल याद करा रहा हूं, इस रूल को आप लोग याद कर लीजिएगा। उस रूल को आपको क्या करना है, याद कर लेना है। और इस रूल को आप जितने अच्छे से याद करेंगे उतने अच्छे से आपकी journal entry क्या होगी, परफॉर्म होगी। रूल याद कराएं बेटा। देखो, सबसे पहला रूल लिखेंगे सभी लोग, अपनी मातृभाषा में लिखेंगे। हमारी मातृभाषा क्या है? हाँ, कोई ये मत कहना ना अंग्रेजी नहीं, बहुत मारेंगे, जान लो। हाँ ना, कुछ अंग्रेज के यहाँ बैठे होंगे भक्त, कोई है?
सारे हिंदी वाले हो ना? हाँ लिखो लिखो, पहला पॉइंट लिखो, पहला पॉइंट लिखो, क्या आया, क्या आया, पहला सवाल, और क्या गया, ठीक है, क्या आया और क्या गया, ये है आपका क्वेश्चन नंबर वन। यानी अगर आप journal entry कर रहे हैं तो सबसे पहला सवाल ही यही पूछेंगे, क्या आया और क्या गया। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन वन है। ये किससे पूछेंगे? किताब से पूछेंगे। मतलब किताब का जब आप स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो अपने आप से ये सवाल पूछिएगा कि क्या आया क्या गया। क्यों? क्योंकि जब तक आप ये सवाल नहीं पूछेंगे तब तक आपको दूसरा क्वेश्चन आपके सामने नहीं आएगा। और दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, जो आया है, जो आया है या जो गया है, जो आया है या जो गया है वो है क्या, वो है क्या। देखिए मैंने क्या कहा था, जब तक आप पहला क्वेश्चन नहीं पूछेंगे तब तक दूसरे क्वेश्चन का आंसर नहीं, दूस-, दूसरा क्वेश्चन नहीं आएगा आपके पास, है ना। दूसरा क्वेश्चन समझ में आ गया। अब दूसरे क्वेश्चन के बाद जब तक दूसरा क्वेश्चन नहीं पूछेंगे तीसरे क्वेश्चन भी आपके दिमाग में नहीं आएगा। अरे सर एक बात बताओ, क्वेश्चन है क्वेश्चन पूछेंगे, आंसरवा कब लाएंगे? आंसरवा तीसरे में लाएंगे। मतलब जो आया है या जो गया है वो है क्या। अब है का मतलब या तो वो आपकी एसेट्स होगी, ट्रांजैक्शन तो पांच ही बताए थे ना, या तो आपकी क्या होगी, वो लाइबिलिटी होगी, या तो क्या होगा कैपिटल होगा, या तो क्या होगा सर इनकम होगा, या तो क्या होगा सर एक्सपेंस होगा। बताओ, दो क्वेश्चन पूछने के बाद, दो क्वेश्चन पूछने के बाद ही आंसर आ रहा है। समझ में आ गया बेटा? सर उसके बाद बताओ क्या करेंगे? अरे उसके बाद वही करना जो अभी तक हम करते आ रहे हैं, यानी बढ़ा तो क्रेडिट, घटा तो क्या क्रेडिट, मतलब कैपिटल लाइबिलिटी इनकम, बढ़ी तो क्या क्रेडिट, घटी तो क्या डेबिट। एसेट्स एक्सपेंस बढ़ा तो क्या डेबिट, घटा तो क्या क्रेडिट। ये दिमाग में सेव हो गया बेटा जी। आइए सवाल करते हैं। तो मैंने क्या कहा कि ज-, journal entry वो भी किसकी, कैपिटल की। तो अब बताओ कैपिटल अगर बढ़ेगा तो उस कैपिटल को क्या करेंगे हम लोग, क्रेडिट करेंगे ना। और अगर कैपिटल घटा तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। बात समझ में आ गई। अच्छा सर एसेट्स होता तो, एसेट्स होता तो, एसेट्स बढ़ता तो क्या करते, डेबिट। एसेट्स घटता तो क्या करते, क्रेडिट। बात समझ में आ गई। अच्छा एक सवाल है आपसे, पूछ जवाब दीजिएगा, जो journal entry हम करते हैं वो किसकी करते हैं, बिजनेस की या बिजनेसमैन की? बिल्कुल करेक्ट आंसर है सर, बिजनेस।
बिजनेस की। अब कुछ बच्चे कह रहे होंगे सर बिजनेसमैन की, तो एक काम करो अपना सर एक बार दीवार में मार लो, मैं तो मार पाऊंगा नहीं, मार लो, क्योंकि भैया बिजनेसमैन को बिजनेसमैन कब से एंट्री करने लगा? अरे सर हथवा से तो करता है, अरे मालिक हथवा से करता है लेकिन अपने लिए नहीं करता, बिजनेस के लिए करता है। अपने हाथ से, अपने हाथ से किसके लिए करता है? बिजनेस के लिए करता है। क्लियर हो गया बेटा? चलो, हाँ मजाक कर रहे थे सर, वाकई में दीवार में मत मारिएगा, नहीं तो पता चला मेरे खिलाफ केस वोस हो जाए। चलिए बेटा पहला पॉइंट लिखेंगे, देखिए पहला क्वेश्चन है आपका, business started, business started with cash, ठीक है, business started with cash, business started with cash, यानी आपने कैश में बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, कितने रुपए का? चलिए एक लाख रुपए इसका, ठीक है। अब मैंने आपसे क्या कहा था बेटा कि आपको सवाल क्या क्या पूछना है। सबसे पहला सवाल क्या था? क्या आया क्या गया। और कभी-कभी ऐसा होगा कि दोनों आया आया है, और कभी-कभी ऐसा होगा दोनों गया गया है, और कभी-कभी ऐसा होगा आया भी है और क्या होगा गया भी है। यानी तीनों प्रोबेबिलिटी यहां पे बनेगी, आने की भी बनेगी, जाने की भी बनेगी, आने आने की भी बनेगी, जाने जाने की भी बनेगी। समझ में आया? तो ऐसा मत सोचिए कि खाली आना आना ही है, दोनों हो सकता है, आना जाना, आना आना, जाना जाना, ये भी हो सकता है। क्लियर हो गया बेटा? चलो देखेंगे। तो इस वाले क्वेश्चन में बताओ बिजनेस स्टार्ट विद कैश, यानी बिजनेस में क्या आया और क्या गया। देखो ध्यान से, बिजनेस स्टार्ट विद कैश यानी बिजनेस स्टार्ट कौन करता है? सर बिजनेसमैन करता है। और आपको मैंने बताया था कि बिजनेसमैन जो भी कुछ लगाता है वो बिजनेस की क्या मान ली जाती है? कैपिटल मान ली जाती कि नहीं मान ली, मान ली जाती? यानी कहने का मतलब क्या है कि बिजनेस की कैपिटल क्या हो रही होगी? बढ़ रही होगी। अब अगर आपको कैपिटल के बारे में नहीं पता, एसेट्स के बारे में नहीं पता, तो हमारा बेसिक टर्म्स नाम का एक चैप्टर है, उसको आप पढ़िए, चैप्टर टू है, उसको आप पढ़िए। वहां पे assets, liability, capital, income, expenditure, आपका revenue expenditure, capital expenditure, debtor, creditor, फलाने ढकाने धमाके सब बताए हैं। क्या बात कर रहे हो सर, फलाने ढकाने भी, अरे पढ़ो तो मजा आएगा। चलो, तो बिजनेस में क्या आया बेटा? कैपिटल आया। और क्या आया सर? अरे कैश नहीं आया है क्या? कितने का कैश आया है? एक लाख का कैश आया है, और एक लाख से आपकी कैपिटल भी क्या हो रही है बेटा? बढ़ रही है। अब देखो कैपिटल क्या होता है? कैपिटल ही होता है। अब आप कहोगे सर कैश जा रहा है, फिर वही गलती कर दी है आप लोग। मैं कह रहा हूं किसकी एंट्री करते हो, बिजनेस की या बिजनेसमैन की? बिजनेस की ना। तो बिजनेसमैन के पास से जा रहा है, इससे तुम्हें क्या मतलब? बिजनेस के पास क्या आ रहा है वो बताओ ना, बिजनेस के पास क्या जा रहा है वो बताओ। और फिर भी यकीन नहीं हो रहा है, फिर भी नहीं समझ में आ रहा है, तो मार ही लो सर एक बार दीवार में, आ जाएगा सच में। आइए, बचपन से आजमाया हुआ नुस्खा, चलिए हल्का सा मारना, कस के नहीं। तो एंट्री किसकी करते हैं? बिजनेस की। तो अब बताओ कैपिटल आपके लिए क्या होता है? कैपिटल। कैश क्या होता है आपके लिए? एसेट्स। कैश क्या होता है आपके लिए? एसेट्स। अच्छा एक बात बताओ, कैपिटल बढ़ती है तो क्या करते हैं? कैपिटल बढ़ती है तो क्या करते हैं? क्रेडिट। एसेट्स बढ़ती है तो क्या करते हैं? बताओ बेटा, आंसर कुछ हल्का हल्का आ रहा है कि नहीं दिमाग में? यानी ये बढ़ गया तो क्रेडिट, ये बढ़ गया तो क्या? डेबिट। तो एंट्री क्या होगी सर? एंट्री क्या होगी सर? तो एंट्री देखो बेटा, एंट्री होगी तुम्हारी क्या? Cash account debit to capital account. ध्यान देना, क्या एंट्री होगी आपकी? Cash account debit to capital account. कितने से बेटा? एक लाख से आपका डेबिट हो जाएगा, एक लाख से आपका क्या हो जाएगा? क्रेडिट। बात समझ में आ गई? अच्छा एक चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो आप क्रेडिट लिखेंगे वो थोड़ा सा दूर लिखेंगे, अपने पैरेलल नहीं लिखना है, थोड़ा सा हट के लिखना है। क्लियर हो गया बेटा? फिर डेबिट में डेबिट का अमाउंट, क्रेडिट में क्रेडिट का अमाउंट। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई बेटा जी? कोई समस्या इसमें नहीं। अब मैंने आपसे जो वादा किया था वो वादा पूरा करने का समय आ गया है, यानी एक journal entry एक लेजर। और ये लेजर सिर्फ चार पांच एंट्री तक बताऊंगा, उसके बाद नहीं बताऊंगा। कारण क्या, उसके बाद अपने आप आने लगेगा तो फिर बताने की क्या जरूरत है। ठीक है बेटा, चलो आगे चले, आगे चले। अब देखो तो आपने एंट्री लिख लिया cash account debit to capital account. अब मान लीजिए कि आपको लेजर बनाना है, किसका लेजर बनाना है? कैश का लेजर बनाना है या किसका लेजर बनाना है हमें? कैपिटल का। तो देखो जब आप लेजर बनाते हो तो लेजर को बनाने के लिए आपको सबसे पहले कुछ रूल याद रखने पड़ेंगे। क्या रूल रखे याद कर रखने पड़ेंगे? कुछ रूल। पहला लिखिए, स्टार देके लिखिए लेजर, स्टार देके लिखिए लेजर। देखिए रूल क्या है, कहता क्या है, मातृभाषा में लिखेंगे अपने। हर ट्रांजैक्शन का, हर ट्रांजैक्शन का एक Account ओपन किया जाएगा, एक Account ओपन किया जाएगा। हर ट्रांजैक्शन का एक Account ओपन किया जाएगा। पहला रूल समझ में आ गया, पहला रूल समझ में आ गया। जब प्रूफ करके दिखाओ तो समझ में आएगा। प्रूफ करके दिखाएं, देखो यहाँ पे आपके कितने ट्रांजैक्शन है, दो। एक हो गया आपका कैश ट्रांजैक्शन और एक हो गया आपका क्या, कैपिटल ट्रांजैक्शन। यानी एक Account आप कैश का खोलेंगे, एक Account आप किसका खोलेंगे, कैपिटल का खोलेंगे। एक Account आप कैश का खोलेंगे, एक Account किसका खोलेंगे आप, कैपिटल का खोलेंगे। कैसे, आओ देखते हैं। तो यहां पे मैंने लिख दिया कैश Account, यहां पे मैंने क्या लिख दिया, यहां पे कैश Account, ठीक है। अब कैश Account यानी अब आपको पहले ये जानना पड़ेगा कि फॉर्मेट ऑफ लेजर क्या है। तो इसी Account में मैं आपको फॉर्मेट ऑफ लेजर भी बता दे रहा हूं। देखो, जब आप लेजर की बात करोगे, जब आप किसकी बात करोगे, लेजर की बात करोगे, तो लेजर आपका दो पोर्शन में बटा है। एक आपका डेबिट पोर्शन है और दूसरा आपका क्या है, क्रेडिट पोर्शन है। ये हो गया आपका डेट, फिर ये हो गया आपका पर्टिकुलर, फिर ये हो गया आपका जेएफ और ये हो गया आपका अमाउंट, ठीक है। फिर से डेट, पर्टिकुलर, ये क्या हो जाएगा बेटा, जेएफ, और ये क्या हो जाएगा आपका अमाउंट। बताइए फॉर्मेट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? यानी आपके एक दो तीन चार, चार कॉलम डेबिट साइड, चार कॉलम आपके क्या, क्रेडिट साइड। तो पहला पॉइंट मैंने क्या कहा था कि हर ट्रांजैक्शन का एक Account ओपन करना है। क्लियर हो गया बेटा? अब देखिए दूसरा रूल समझिए। दूसरा रूल क्या कहता है, जिस, जिस Account को ओपन किया जाएगा, जिस ट्रांजैक्शन को, जिस, अ, Account को, हाँ, जिस Account को ओपन किया जाएगा, ओपन किया जाएगा, उसके अपोजिट, उसके अपोजिट वाले को ट्रांसफर किया जाएगा, वाले को ट्रांसफर किया जाएगा। ठीक है बेटा। दूसरा रूल क्या कहता है कि जिस Account को ओपन किया जाएगा उसके अपोजिट वाले को ट्रांसफर किया जाएगा। मतलब क्या है इसका? मतलब इसका है ये बेटा कि अगर आप कैश Account ओपन कर रहे हैं तो इसके अपोजिट कौन है, एक बात बताओ, इसके अपोजिट कौन है आपका? तो कैपिटल को ट्रांसफर करेंगे। और सर मान लो कैपिटल Account ओपन करते तो, तो अपोजिट कौन है आपका? कैश। अपोजिट कौन है आपका? कैश। अब जब आप ट्रांसफर की बात करोगे, ध्यान से सुनना, जब आप किसकी बात करोगे? ट्रांसफर की, तो ट्रांसफर कैसे करेंगे ये देखिए जरा, ट्रांसफर करेंगे कैसे ये देखिए जरा। जो चीज journal entry के डेबिट में है वो लेजर के किस में चली जाएगी? क्रेडिट में चली जाएगी। और जो चीज journal entry के क्रेडिट में है वो लेजर के किस में चली जाएगी? डेबिट में चली जाएगी। बस यही रूल है आपका किसका? लेजर का। यही रूल है आपका किसका? लेजर का। मतलब सर एक बार फिर से देख लो, आपका पहला रूल क्या कहता है कि हर ट्रांजैक्शन का एक Account ओपन करना है। दूसरा रूल कहता है कि जिस Account को आप ओपन करेंगे उसके अपोजिट साइड वाले को आप क्या करेंगे? ट्रांसफर करेंगे। और जिसको ट्रांसफर करेंगे कैसे करेंगे? अगर journal entry में वो डेबिट है तो लेजर में आके किधर चला जाएगा? क्रेडिट। और क्रेडिट है तो किधर चला जाएगा? डेबिट। मतलब क्या है सर? मतलब अगर हम कैश Account बना रहे हैं तो ट्रांसफर किसको करेंगे? कैपिटल को। तो कैपिटल एक बात बताओ journal entry में किधर है? एक बात बताओ journal entry में ये कैपिटल किस साइड है? तो जरा बताओ ये लेजर में किधर चला जाएगा? डेबिट में चला जाएगा। यानी आप यहां पे क्या लिखेंगे, ध्यान से देखिएगा, आप यहां पे लिखेंगे टू कैपिटल, और कितने से? वन लाख से। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया बेटा? ठीक उसी प्रकार से अगर हम कैपिटल Account ओपन करेंगे, अगर हम क्या ओपन, ओपन करेंगे आपका कैपिटल Account ओपन करेंगे, तो पहला क्या हो जाएगा आपका? डेट, फिर क्या हो जाएगा आपका पर्टिकुलर, फिर क्या हो जाएगा आपका जेएफ, फिर क्या हो जाएगा अमाउंट, फिर से डेट, डेट, फिर क्या पर्टिकुलर, फिर क्या हो जाएगा आपका जेएफ, फिर क्या हो जाएगा बेटा आपका अमाउंट। अच्छा एक बात बताओ, अब इसमें बताओ, कैपिटल Account आपने ओपन किया तो अपोजिट क्या था आपका, कैश था ना, तो कैश यहाँ पे किस साइड है, यहाँ पे किस साइड है, journal entry में किस साइड है, तो जरा बताओ लेजर में किधर जाएगा ये, क्रेडिट साइड, यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाई कैश Account, कितने से, वन लाख से। बताओ बेटा समझ में आया कि नहीं आया, कोई दिक्कत तो नहीं, समझ में आ गया? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये तो बात हो गई हमारी कैपिटल और, अ, कैपिटल को लेकर, इंक्रीजिंग ऑफ द कैपिटल, ये तो हो गया आपका क्या, इंक्रीजिंग ऑफ द कैपिटल। अब थोड़ा सा डिक्रीजिंग ऑफ कैपिटल को भी देख लेते हैं, यानी कैपिटल अगर विड्रॉ होता है तो क्या एंट्री होगी। स्टार दे के लिखिए जरा। लेजर के लिए आप लोग काम करिएगा, एक पेज छोड़ दीजिएगा, एक पूरा पेज छोड़ दीजिएगा, उसमें आपका लेजर क्या होता रहेगा, बनता रहेगा, journal entry होती रहेगी, लेजर क्या होता रहेगा, बनता रहेगा। नहीं तो मैं एक journal entry कराऊंगा, एक लेजर कराऊंगा तो आपका पेज वेस्ट हो जाएगा। तो आप एक पेज लेजर का क्या कर दीजिएगा, छोड़ दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो अब तीसरा पॉइंट यहाँ पे हम देखते हैं, डिक्रीजिंग इन कैपिटल। अच्छा, डिक्रीजिंग इन कैपिटल का मतलब कि जब कैपिटल क्या कर ली जाएगी, विड्रॉ कर ली जाएगी। तो मैं यहाँ पे लिख दूं cash withdraw, cash withdraw by owner of rupees twenty thousand. Cash withdraw by owner of rupees क्या बेटा, बीस हजार, यानी बीस हजार ओनर के द्वारा विड्रॉ किया गया। तो जरा बताइए क्या आया क्या गया, बिजनेस में क्या प्रभाव पड़ेगा इसका। तो एक बात बताइए, बिजनेस का प्रभाव देखिए, तो बिजनेस का कैश बैलेंस क्या होगा, बिजनेस का कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा। और कैश आपके लिए क्या होता है, एसेट्स, और अगर एसेट्स घटती है तो हम उसे क्या करते हैं, डेबिट या क्रेडिट। अगर एसेट्स घटती है तो हम उसे क्या करते हैं, क्रेडिट। अच्छा एक बात बताओ, कैपिटल पे क्या प्रभाव पड़ेगा? सर कैपिटल भी हमारा क्या हो जाएगा, घट जाएगा। और कैपिटल अगर घटती है तो हम उसे क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। क्या करते हैं बेटा, डेबिट करते हैं। यानी हमारी जो एंट्री बनेगी वो capital account debit to cash account बनेगा।
Capital account debit to क्या होगा? कैश Account. लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा मॉडिफिकेशन है, और मॉडिफिकेशन ये है कि हम कभी भी कैपिटल को डेबिट, डेबिट नहीं लिखते हैं, बल्कि हम उसके जगह एक शब्द का इस्तेमाल करेंगे जिसका नाम क्या है आपका? ड्राइंग। यानी drawing account debit to cash account. और कितने से आपका? बीस हजार से। कितने से आपका? बीस हजार से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? पक्का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा? अब इसका हमें क्या बना दें? लेजर बना दें। अच्छा एक बात बताओ, जब आप लेजर बनाओगे तो आ, किसका किसका लेजर बनाओगे? ड्राइंग का लेजर बनेगा कि नहीं बनेगा? सर ड्राइंग का लेजर बनेगा। सर कैश का लेजर बनेगा कि नहीं बनेगा? नो सर, नहीं बनेगा। अरे सर क्या बात कर रहे हो, नहीं बनेगा? काहे नहीं बनेगा सर? क्योंकि ऑलरेडी आप क्या कर चुके हैं, बना चुके हैं। तो जो लेजर आप बना चुके हैं, जो Account पे आप लेजर बना चुके हैं, उसका आपको दोबारा बनाने की आवश्यकता नहीं है। इसीलिए यहाँ पे एक शब्द लिखा है कि एक Account को ओपन किया जाएगा, मतलब एक से अधिक Account ओपन नहीं होगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? चलिए अब देखिए यहाँ पे जब हम एंट्री की बात करेंगे तो यहाँ पे कैश Account अगर हम ऑलरेडी बना चुके हैं तो हम किसको ट्रांसफर करेंगे? ड्राइंग को ट्रांसफर करेंगे। पहला सवाल तो ये था ना, अपोजिट वाले को ट्रांसफर करना है तो किसको ट्रांसफर करेंगे? ड्राइंग को। तो journal entry में ये ड्राइंग किधर है? डेबिट साइड। तो ये लेजर में किस साइड जाएगा? क्रेडिट साइड। यानी यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? बाई ड्राइंग। बाई क्या आपका? ड्राइंग। और कितने रुपए से आपका? बीस हजार से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा सर ड्राइंग Account बनाना है? हाँ बनाना है, बिल्कुल बनाना है। चलो बनाओ, इसी के नीचे कैपिटल के नीचे बनाओ ड्राइंग Account. मैंने आपसे कहा था एक पेज आप छोड़ देंगे कैपिटल के बाद, तो बस कैपिटल के नीचे आप लेजर बना लीजिए। छोड़ने का मतलब कि छोड़ के आगे लिखना है। कोई बात नहीं बेटा, मैंने आपको विकल्प बताया है, बगल में दीवार होगी, ठीक है, बगल में दीवार होगी। <laughs> ठीक है, तो देखो चलिए आगे देखेंगे। तो देखिए ड्राइंग की जब आप देखो, अब आप ड्राइंग Account बना रहे हो, तो अब ड्राइंग के अपोजिट कौन है ये बताओ। ड्राइंग के अपोजिट कौन है? कैश। तो कैश यहाँ पे किस साइड है, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? Credit side. तो ये ड्राइंग में किस साइड जाएगा बेटा? डेबिट साइड। यानी यहाँ पे क्या लिखेंगे हम? टू कैश Account, और कितना? बीस हजार। तो कहने का सीधा सीधा मतलब ये है बेटा कि आपको करना क्या है कि हर ट्रांजैक्शन को दो Account में पोस्ट करना है और जो Account आप ओपन कर चुके हो दोबारा उसको ओपन भी नहीं करना है। इसी वजह से कैश Account में ड्राइंग को भेजे हैं और ड्राइंग को किसमें भेजे हैं? कैश में भेजे हैं। बात समझ में आ गई भैया? कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए आगे देखेंगे। अब तीसरा पॉइंट, यानी अब हम अपनी अगले पोर्शन की तरफ चलते हैं। स्टार दे के लिखिएगा journal entry related to, नहीं नहीं इसी के आगे लिखिए, स्टार दे के लिखिए capital adjustment entry, capital adjustment entry. अब देखिए कैपिटल एडजस्टमेंट एंट्री क्या होती है। इसमें कैपिटल एडजस्टमेंट एंट्री में सबसे पहले जो पॉइंट आता है वो आता है आपका क्या? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। क्या आता है आपका? Interest on capital. फिर ड्राइंग तो हमने निकाल ही दिया था, ड्राइंग के बाद हम इसमें लिखते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। क्या लिखते हैं बेटा? Interest on drawing. अच्छा एक बात बताइए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस के लिए प्रॉफिट है या लॉस है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस के लिए प्रॉफिट है या लॉस है? ऑब्वियसली सर ये बिजनेस के लिए क्या है? लॉस है, ठीक है। और अगर हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की बात करें तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बिजनेस के लिए क्या है बेटा? प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट है तो इसका मतलब ये कि बेटा इसमें जो रूल लगेगा वो कौन सा वाला लगेगा? ये इनकम और एक्सपेंस वाला लगेगा कि नहीं लगेगा? इनकम और कौन सा लगेगा? एक्सपेंस वाला लगेगा। यानी जो आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है या जो आपका क्या है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है, इसको हमको ट्रांसफर करना पड़ेगा आपके प्रॉफिट एंड लॉस Account में। किधर ट्रांसफर करना पड़ेगा? प्रॉफिट एंड लॉस Account में। बात क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई? चलिए आगे देखते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट यहां पे लिखिए, interest on capital. Interest on capital. अच्छा एक बात बताइए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस के लिए लॉस है, ये तो आपने बता दिया, लेकिन ओनर के लिए क्या है? ओनर के लिए क्या है? अच्छा प्रॉफिट, यानी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की वजह से कैपिटल बैलेंस पे क्या प्रभाव पड़ेगा?
कैपिटल बैलेंस पे क्या प्रभाव पड़ेगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की वजह से? थोड़ा आप लोग अपने सोचने की क्षमता को बढ़ाइए, ठीक है, सोचने की क्षमता को बढ़ाइए। अगर आप चाहते हैं कि आपके भी अच्छे नंबर आए तो आपको अपने सोचने की क्षमता को बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो बगल में दीवार तो है ही है। आगे देखेंगे, चलिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस के लिए लॉस होता है, ये अभी अभी आपने बताया। लेकिन अगर हम बिजनेसमैन की बात करें तो बिजनेसमैन के लिए क्या होगा? प्रॉफिट होगा। मतलब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल की वजह से कैपिटल बैलेंस क्या हो जाएगा आपका? बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। मतलब हम यहाँ पे दो एंट्री करेंगे, एक बिजनेस लॉस वाली भी करेंगे और एक आपका बिजनेसमैन वाली भी करेंगे। पहला पॉइंट लिखेंगे यहाँ पे, when interest is charge, when interest on capital, when interest on capital is charge, यानी जब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या किया गया है, चार्ज किया गया है। तो अब बताइए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस के लिए क्या होता है, बताइए। हाँ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस के लिए क्या होता है? लॉस। तो लॉस का बैलेंस क्या होता है, डेबिट होता है कि क्रेडिट होता है? डेबिट। यानी यहाँ पे हम एंट्री क्या लिखेंगे, interest on capital account debit to, अच्छा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेसमैन के लिए क्या है, प्रॉफिट है ना, बिजनेसमैन के लिए क्या है, प्रॉफिट है। यानी interest on capital account debit to, यहाँ पे क्या लिखेंगे, कैपिटल लिखेंगे, यानी इसकी वजह से इसका कैपिटल बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। अब सर इस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को हमें ट्रांसफर करना है कहाँ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। कहाँ ट्रांसफर करना है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। यानी interest on capital transfer into profit and loss account. ठीक है, तो अब देखिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हमें ट्रांसफर करना है, तो जो चीज़ यहाँ पे डेबिट है वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी बेटा, क्रेडिट हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? तो मतलब यहाँ पे हमारी एंट्री क्या बनेगी, हमारी यहाँ पे एंट्री बनेगी profit and loss account debit to interest on capital, profit and loss account debit to interest on capital.
क्लियर हो गया बेटा? Profit and loss account debit to क्या आपका? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो अगर आपको इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का लेजर बनाना पड़ा, बना लेंगे। कैपिटल का लेजर बनाना पड़ा, बना ही रखे हो तो आप पोस्ट कर देते हैं उसमें। अब बताइए कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किस साइड था, डेबिट साइड था या क्रेडिट साइड था? डेबिट साइड था journal entry में, तो ये किधर चला जाएगा? क्रेडिट। मतलब यहाँ पे क्या लिखेंगे? बाई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ठीक है बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक, क्लियर हो गया ना? चलिए अब अगला पॉइंट हमें लिखना है। अगला पॉइंट हमारा क्या है? ड्राइंग, मतलब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के भी हमारे कितने पहलू हैं? दो पहलू हैं जो कि हमें देखना है। हेडिंग लिखिए, interest on drawing. Interest on क्या? ड्राइंग। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बिजनेस के लिए बताइए जरा, प्रॉफिट है कि लॉस है? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बिजनेस के लिए क्या है? प्रॉफिट है। अच्छा, बिजनेसमैन के लिए क्या है? लॉस है, पक्का ना? चलिए फिर, when interest on drawing charge, when interest on drawing is charge, ठीक है, when interest on drawing is क्या बेटा? चार्ज। स्टार्ट करें। देखिए जब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग की बात करते हैं तो मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। जो आपका, मैंने आपसे बताया कि ड्राइंग कैपिटल को कभी भी हम लोग क्या करते हैं, डेबिट नहीं करते हैं। कैपिटल को हम लोग क्या करते हैं, कभी भी डेबिट नहीं करते हैं। अगर हमने ड्राइंग को डेबिट किया, मतलब इस एंट्री में, जैसे मैं, अच्छा इसकी एंट्री क्या होगी, अच्छा एक चीज सुनो, जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होता है वो एक्चुअल में कभी भी ओनर को कैश में नहीं दिया जाता, या इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो होता है वो ओनर एक्चुअल में कभी भी कैश में डिपॉजिट नहीं करता, उसके कैपिटल बैलेंस से क्या कर दिया जाता है, एडजस्ट कर दिया जाता है। उसके कैपिटल बैलेंस से क्या कर दिया जाता है बेटा, एडजस्ट कर दिया जाता है। समझ में आया? तो अगर किसी ने पूछा कि क्या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैश में पे किया जाता है, तो आप कहोगे नहीं। क्या interest on drawing cash, cash में रिसीव किया जाता है, तो आप कहोगे क्या नहीं। तो मतलब क्या है कि ये आपके कैपिटल से क्या होगा बेटा, एडजस्ट हो जाएगा। ये आपके कैपिटल से क्या हो जाएगा, एडजस्ट हो जाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई। तो अब ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग हम चार्ज करेंगे और चार्ज करते ही हम इसे कहाँ कर देंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर भी कर देंगे।
चार्ज करते ही हम इसे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे। सर क्यों, वहाँ तो आपने दो एंट्री कराई थी, यहाँ पे आप सिर्फ एक एंट्री कराओगे, कारण क्या है? इसका कारण ये है कि हम कैपिटल को कभी डेबिट नहीं कर सकते, इसी वजह से हम उसको यहाँ पे डेबिट नहीं लिख रहे हैं। क्लियर हो गया बेटा? इसीलिए यहाँ पे आपकी क्या बनेगी, एक सिर्फ सिंगल एंट्री बनेगी, दो अलग अलग पॉइंट की एक सिंगल एंट्री बनेगी। दो अलग अलग पॉइंट की क्या बनेगी, एक सिंगल एंट्री बनेगी। और वो एंट्री क्या होगी देखिएगा जरा ध्यान से। Interest on, interest on drawing account debit to profit and loss account. Interest on drawing account debit to profit and loss account. ये फाइनल एंट्री मैं बोल रहा हूं, ठीक है बेटा। ये कौन सी एंट्री है आपकी, फाइनल एंट्री है, ठीक है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा, पॉइंट क्लियर हो गया। चलो फिर तो ये तो हो गया आपका कौन सा एंट्री, आपके एसेट्स से रिलेटेड, सॉरी कैपिटल से रिलेटेड एंट्री। अब जिसका इंतजार वो क्या है आपका, एसेट्स, यानी एसेट्स से related entry, assets related entry, assets related journal entry. ध्यान से सुनिएगा, जब आप एसेट्स रिलेटेड journal entry करेंगे तो आपके सामने कुछ पॉइंट लिख रहा हूं, उन्हीं से संबंधित आपकी एसेट्स रिलेटेड एंट्री होगी। सबसे पहले परचेज ऑफ एसेट्स, क्या लिखा मैंने बेटा, परचेज ऑफ एसेट्स, यानी जब हम एसेट्स को खरीदेंगे। दूसरा sale of assets, sale of क्या, एसेट्स। तीसरा, तीसरा डेप्रिसिएशन, या आप इसे falling the value of assets, fall the value of assets, fall the value of assets. और तीसरा, सॉरी चौथा, sale of assets, sale of assets. ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई। तो अगर एसेट से रिलेटेड अगर आप एंट्री की बात करोगे तो कितने पॉइंट मैंने आपको लिखाए हैं, सेल ऑफ एसेट्स, इसमें एक पॉइंट और लिखिएगा, sale of assets ब्रैकेट में लिखिएगा, नहीं नहीं इसे रहने दीजिए, सेल ऑफ एसेट्स लिखा आपने यहाँ पे ना, एक मिनट काट दीजिए। हाँ इसमें लिखिए ज़रा profit and loss, profit and loss find, profit and loss find related assets, या प्रॉफिट एंड लॉस फाइंड लिख लीजिए बस। अभी जब केस कराऊंगा, क्वेश्चन कराऊंगा तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। पहला क्या है परचेज ऑफ एसेट्स, दूसरा क्या है आपका सेल ऑफ एसेट्स, तीसरा क्या है fall in the value of assets, और चौथा क्या है आपका profit and loss find value of assets. Clear हो गया बेटा, इतने केस लिख लिए आपने। अब सबसे पहला केस लिखिए परचेज ऑफ एसेट्स। ध्यान से देखिएगा, जब आप परचेज ऑफ एसेट्स की बात करते हैं, जब आप किसकी बात करते हैं, परचेज ऑफ एसेट्स की बात करते हैं, तो कोई भी एसेट्स आप दो तरीके से ही परचेज करते हैं। या तो आप उसे कैश में परचेज करते हैं, या तो उसे आप किस में परचेज करते हैं बेटा, क्रेडिट में परचेज करते हैं। यानी कैश में परचेज करते हैं या तो किस में परचेज करते हैं, क्रेडिट में परचेज करते हैं। बताइए इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, तो अगर सर हम कैश में परचेज करेंगे तो क्या एंट्री होगी, या क्रेडिट में परचेज करेंगे तो क्या एंट्री होगी? देखिए ध्यान से, जैसे मैंने यहां पे लिखा machine purchase, machinery purchase of rupees twenty thousand for cash, for cash कितना, और फिर उसके बाद मैंने यहां पे लिखा, लिखा machinery purchase from Ram, from क्या आपका राम, यानी यहां पे कैश नहीं पता है तो इसे क्या मानेंगे, क्रेडिट मानेंगे। तो अब देखिए वही बेसिक सवाल जो आप अपने आप से पूछते थे, क्या आया और क्या गया। पहला इसमें देखेंगे क्या आया। अब आप कहोगे सर मशीन आई, मशीन आई, और कितने की मशीन आई, बीस हजार की। और क्या गया सर, कैश गया। कितना गया सर, बीस हजार से कैश गया। सही है कि गलत है सर? इसकी बात बताओ, इसमें क्या आया क्या गया सर? इसमें मशीन तो आई है लेकिन क्या गया है ये नहीं पता है। अरे क्यों नहीं पता, क्यों नहीं पता? अरे आज नहीं गया है बाद में तो जाएगा।
आज नहीं गया है तो बाद में तो जाएगा ना, और जो बाद में जाएगा यानी वो आपकी लायबिलिटी बन गई कि नहीं बन गई। भाई लायबिलिटी क्या होता है? Financial obligation for the future. Financial obligation for the क्या? फ्यूचर। यानी यहां पर राम को आपको बाद में पैसा देना है तो राम आपका क्या बन गया? क्रेडिटर बन गया कि नहीं बन गया? बताया था कि नहीं बताया था कि क्रेडिटर क्या होता है? राम आपका क्रेडिटर बन गया कि नहीं बन गया? और क्रेडिटर मतलब क्या, ये आपकी क्या बन गई? लायबिलिटी। यानी बीस हजार से आपकी लायबिलिटी भी तो बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? अब देखिए इतना नोट, इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब इस वाले पहले वाले केस की एंट्री देखिए, एसेट्स बढ़ती है तो क्या करते हैं? डेबिट। एसेट्स घटती है तो क्या करते हैं? क्रेडिट। एसेट्स बढ़ती है तो क्या करते हैं? डेबिट। और यहां पे क्या बढ़ रहा है? लायबिलिटी। और लायबिलिटी बढ़ती है तो क्या करते हैं? क्रेडिट। एंट्री समझ में आ गई कि नहीं आ गई? क्या एंट्री होगी बेटा यहां पे? Machinery account debit to cash account, है ना। अच्छा यहां पे क्या एंट्री बनेगी? Machine account debit to Ram account, Ram's account. बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? नोट डाउन करेंगे। समझ में आ गया भैया? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। ये तो हो गया हमारा क्या, परचेज ऑफ एसेट्स, पहला केस हमारा निपट गया। दूसरा क्या है हमारा, सेल ऑफ एसेट्स। लिखेंगे जरा, सेल ऑफ एसेट्स। अच्छा जब आप सेल ऑफ एसेट्स की बात करते हैं तो जैसे आप परचेज ऑफ एसेट्स दो तरीके से कर रहे थे, सेल ऑफ एसेट्स भी कितने तरीके से करेंगे? दो तरीके से ही करेंगे, यानी कैश में या फिर किस में आपका, क्रेडिट में। कैश में या फिर क्या आपका, क्रेडिट में। यही तो होगा ना बेटा, सही है कि गलत है? चलिए कैश में या फिर आपका क्या, किसमें, क्रेडिट में। चलो देखो जरा ध्यान से, जैसे Machinery sold of rupees ten thousand, machinery sold of rupees ten thousand for cash. चलो इसकी एंट्री बताओ, क्या आया क्या गया पहले ये बताओ। बीस हजार का मशीन आपने बेचा है, यानी बीस हजार आपके पास कैश आया होगा। अच्छा कितने का बेचा? दस हजार का। दस हजार का बेचा यानी दस हजार आपके पास क्या आया होगा? कैश आया होगा। और मशीन आपके पास से क्या हुई होगी बेटा? गई होगी। कितने की? दस हजार की। कैश क्या होता है? एसेट्स। मशीन क्या होती है? एसेट्स। जब एसेट्स बढ़ती है तो क्या करते हैं? डेबिट। एसेट्स घटती है तो क्या करते हैं? क्या एंट्री करेंगे बेटा? बिल्कुल सही, cash account debit to machinery account. Cash account debit to क्या? मशीनरी Account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा सर एक बात बताओ, उधार होता तो यही तो ठीक है, पैसा बाद में मिलता हमें ना, हमें पैसा क्या होता? बाद में मिलता। तो बाद में अगर पैसा मिलता तो यानी वो हमारे लिए एसेट्स बन जाती कि नहीं बन जाती? बताया था कि बाद में जिनसे पैसा मिलता है उन्हें हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? डेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? डेटर कहते हैं, जिनसे बाद में पैसा मिलता है। जैसे आपने ये मशीन राम को बेची होती या सैम को बेची होती, machinery sold of rupees ten thousand, of rupees ten thousand to Shyam. ठीक है बेटा, तो आपके पास, अ, श्याम से पैसा बाद में आएगा, तो श्याम आपके लिए क्या बन गए? डेटर बन गए। और डेटर भी क्या होती है? आपकी एसेट्स होती है, बढ़ती है तो क्या करते हैं? डेबिट करते हैं। और फिर उसके बाद मशीनरी आपके पास से क्या हो रही है? जा रही है, तो क्या करेंगे? क्रेडिट। तो एंट्री क्या बनेगी हमारी? <laughs> बिल्कुल सही, क्या एंट्री होगी? Shyam account debit to machinery account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का ना, कोई दिक्कत तो नहीं? नोट डाउन करेंगे जल्दी से। अब ध्यान देंगे, कभी-कभी जब हम एसेट्स को बेचते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपके पास मशीनरी दस हजार की है, आपने इसको पंद्रह हजार में बेच दिया, तो आपको क्या हो गया? पांच हजार का क्या हो गया? प्रॉफिट हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? लेकिन अगर मान लो इसी मशीन को आपने आठ हजार में बेच दिया, तो फिर आपको क्या होगा कि दो हजार का क्या हो जाएगा? आपको लॉस हो जाएगा। हो सकता है कि नहीं हो सकता? चलिए ये वाला क्वेश्चन उठाते हैं। मशीन की वैल्यू कितनी है? ध्यान से देखिएगा, मशीन की वैल्यू कितनी है? दस हजार।
और इसको आपने सोल्ड किया कितने में? पंद्रह हजार में। तो पांच हजार का प्रॉफिट हो गया कि नहीं हो गया? अब इसको आप सर कैश में बेचोगे कि क्रेडिट में बेचोगे? सर कोई फर्क नहीं पड़ता, हमको पता है कैश में बेचेंगे तो कैश को डेबिट कर देंगे, और अगर क्रेडिट में बेचेंगे तो जिसको बेचा है उसका नाम क्या कर देंगे? डेबिट कर देंगे। मोहन, सोहन, रोहन, फलाने ढकाने, उनको क्या कर देंगे? डेबिट कर देंगे। ठीक है, तो अब देखिए यहां पे मान लीजिए कैश में बेचा तो आपके पास पैसा कितना आया? तो यहां पे क्या लिखेंगे? कैश Account डेबिट कितने से? पंद्रह हजार से। और मशीन आपके पास से कितनी गई? टू मशीनरी कितने से? दस हजार से। अरे सर डेबिट और क्रेडिट तो बराबर ही नहीं हो रहा है, आपने बताया है डेबिट बराबर क्रेडिट। सर पांच हजार कहां, पांच हजार कहां सर? अरे मालिक पांच हजार प्रॉफिट, और प्रॉफिट का बैलेंस क्या होता है? क्रेडिट। प्रॉफिट का बैलेंस क्या होता है? क्रेडिट। तो यहां पे क्या लिखेंगे? Profit on sale of machinery. Profit on क्या लिखेंगे बेटा? प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ, बिल्कुल सही, हाँ, सेल ऑफ मशीनरी कितना आपका? फाइव थाउजेंड। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो डेबिट क्रेडिट बराबर हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है, आपका डेबिट और क्रेडिट क्या हो गया? बराबर हो गया। नोट डाउन करेंगे। अब कम में बेचते हैं, अभी तक ज्यादा में बेच रहे थे, अब किसमें बेचेंगे? कम में बेचेंगे। यानी दस हजार की थी और कितने में बेच दिया? आठ में बेच दिया। तो एक बात बताओ, पैसा कितना मिलेगा आपके पास? मशीनरी वैल्यू आपके पास कितने की थी? दस हजार की। और सोल्ड कितने में किए हो आप? एट हजार में, एट थाउजेंड में। तो दो हजार आपके लिए लॉस हो गया, यानी आपके पास पैसा कितना आएगा? कैश Account डेबिट कितने से? एट थाउजेंड से। मशीन आपके पास कितनी गई? तो मशीन Account डेबिट कितना? दस हजार। तो बेटा दो हजार यहां पे अब क्या लिखेंगे? डेबिट, क्योंकि लॉस का बैलेंस क्या होता है? डेबिट ही तो होता है। तो यहां पे क्या लिखेंगे? डेबिट। और यहां पे क्या लिखेंगे? Loss on sale of machinery.
ठीक है, loss on sale of machinery account debit कितने से? 2000 से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बताओ बेटा समझ में आ गया? तो अब देखो मैंने आपको बताया था कि जब आप एसेट्स की बात करेंगे, जब आप किसकी बात करेंगे, एसेट्स की बात करेंगे, तो एसेट्स में आप क्या-क्या पॉइंट देखेंगे। देखिए सर, एसेट्स में कौन-कौन सा पॉइंट देखेंगे? परचेज ऑफ एसेट्स हमने निपटा दिया, सेल ऑफ एसेट्स हमने निपटा दिया, और साथ ही साथ उस एसेट्स पे होने वाले प्रॉफिट और लॉस वाली भी एंट्री भी हमने क्या कर ली, कंप्लीट कर ली। अब बारी आपकी कौन सी है? Fall in the value of assets. Fall in the value of assets क्या होता है कि जैसे हम लोग क्या करते हैं कि जब मशीन को कंटिन्यू यूज करते हैं तो उसकी वैल्यू घट जाती है, और जो वैल्यू आपकी घटती है उसी वैल्यू को हम नाम देते हैं डेप्रीसिएशन का नाम देते हैं। किसका नाम देते हैं? डेप्रीसिएशन का नाम देते हैं। तो डेप्रीसिएशन की वजह से वैल्यू ऑफ एसेट्स क्या हो रही है हमारी, घट रही है। ध्यान देंगे यहाँ पे, स्टार देके लिखिएगा चार्ज डेप्रीसिएशन, चार्ज डेप्रीसिएशन मान लीजिए 2000, डेप्रीसिएशन कितना आ गया आपका 2000। तो डेप्रीसिएशन आपके लिए क्या है, लॉस है। तो लॉस है तो इसका बैलेंस क्या करेंगे, डेबिट करेंगे, यानी यहां पे क्या लिखेंगे, डेप्रीसिएशन Account डेबिट कितने से, 2000 से। और फिर इसकी वजह से आपकी एसेट्स की वैल्यू डाउन हुई है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू एसेट्स। क्या लिखेंगे बेटा, टू एसेट्स, कितने से, 2000 से। बात समझ में आ गई बेटा? तो ये आपकी क्या हो गई, एसेट से रिलेटेड एंट्री। इससे ज्यादा एसेट्स में अन्य कोई एंट्री नहीं आएगी, जान लीजिए। वैल्यू आपकी रिड्यूस होगी, किस वजह से रिड्यूस हो रही है सर, डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन आपके लिए क्या है, लॉस है, और लॉस का बैलेंस क्या होता है, डेबिट होता है कि क्रेडिट होता है, डेबिट होता है। और इसकी वजह से एसेट्स घट रही है, और एसेट्स जब घटती है तो उसका बैलेंस क्या करते हैं हम, डेबिट या क्रेडिट, क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। तो क्रेडिट करने की वजह से हम, आ, क्या उसे मैसी एसेट्स को क्या कर दे रहे हैं, क्रेडिट। चलिए फिर अब हम अगले टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो, अ, बेटा जी आपकी नेक्स्ट हेडिंग क्या है, journal entry related to the liability. देखो एसेट्स कैपिटल हमारा कंप्लीट हो चुका है, अब बारी लाइबिलिटी की। तो जब आप लाइबिलिटी की बात करते हो बेटा, तो लाइबिलिटी में पहला क्या होगा, जब आपकी लाइबिलिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। और दूसरा क्या होगा, जब आप लाइबिलिटी को क्या करेंगे, समाप्त करेंगे। एक एग्जाम्पल से चलते हैं। सबसे पहले आपका क्या होगा, increase of liability, increase of liability, ठीक है।
Increase of liability. अच्छा, अगर आपको याद हो तो आ, मैंने आपको बताया था कि लाइबिलिटी, कैपिटल और इनकम तीनों का एक ही रूल होता है। बढ़ेगा तो क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे, और घटेगा तो क्या करेंगे? डेबिट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल बेटा कि आपने बैंक से लोन लिया, आपने बैंक से क्या लिया? लोन लिया, लोन टेकन फ्रॉम बैंक। तो लोन टेकन फ्रॉम बैंक मान लीजिए दस हजार, तो आपका दस हजार से लाइबिलिटी बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? भविष्य में आप पैसा देंगे कि नहीं देंगे? पैसा देंगे। लेकिन अभी बताइए वर्तमान में आपके पास क्या हुआ है, क्या आया क्या गया? सर आपके पास आपका बैंक बैलेंस दस हजार से बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? भाई बैंक क्या करेगा कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट कर देगा, यानी आपका बैंक बैलेंस दस हजार से बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया? और साथ ही साथ आप फ्यूचर में लाइबिलिटी पे करेंगे जिसका नाम क्या है? बैंक लोन, यानी लाइबिलिटी भी तो आपकी दस हजार से बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई बेटा? बताओ जरा जल्दी से। तो अगर बैंक आपके लिए क्या है अब बताओ, एसेट्स है, बैंक लोन आपके लिए क्या है? लाइबिलिटी। एसेट्स बढ़ती है तो क्या करते हैं? डेबिट। लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्या करते हैं? क्रेडिट। तो हमारी एंट्री यहां पे क्या होगी ये बताओ। हमारी एंट्री यहां पे होगी बेटा जी आपकी bank account debit to bank loan. Bank account debit to क्या आपका? बैंक लोन। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये लाइबिलिटी क्रिएशन समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अगर आपको याद हो तो आप कैपिटल को भी क्रेडिट करते थे, कैपिटल को भी क्या करते थे? क्रेडिट करते थे, है ना। चलो, आगे देखेंगे एक और पॉइंट। सर एक बात बताओ, मान लो इसी लाइबिलिटी को अब हमने पे कर दिया, हमने क्या किया कि पांच हजार रुपया हमने पे कर दिया, बैंक को हमने पांच हजार पे कर दिया। तो इसका मतलब अगर आपने बैंक को पांच हजार पे कर दिया तो इसका मतलब आपका कैश बैलेंस या बैंक बैलेंस पांच हजार से कम होगा कि नहीं होगा? जवाब दीजिए, पांच हजार से कम होगा कि नहीं होगा? सर होगा। अच्छा एक बात बताइए, जो लाइबिलिटी आपकी दस हजार रुपए थी वो क्या होगा? वो बढ़ेगी कि घटेगी? वो लाइबिलिटी क्या हो जाएगी? घट जाएगी ना भाई। जब आपको मिल रहा था तो आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही थी, अब जब आप भुगतान कर रहे हैं तो पांच हजार आपका क्या हो जाएगा? घट जाएगा कि नहीं घट जाएगा? बताओ बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब बताओ बैंक आपके लिए क्या होता है? एसेट्स। लाइबिलिटी, ये लोन जो आप घट रही है ये आपकी क्या है? लाइबिलिटी है। इसको क्या करेंगे? लाइबिलिटी घटती है तो क्या करते हैं सर? डेबिट करते हैं। और कैश मतलब एसेट्स घटती है तो क्या करते हैं इसको? क्रेडिट। तो जरा एंट्री बताओ क्या होगी बेटा? एंट्री होगी आपकी bank loan account debit to bank account. बताओ बेटा समझ में आया कि नहीं आया?
बताइए बेटा जी, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो आपको बातें क्या याद रखनी है, आपको वही बात याद रखनी है जो मैं ऑलरेडी आपसे कह चुका हूं, क्या आया क्या गया, और जो आया है वो है क्या। बेटा अगर आप इस परसेप्शन से क्वेश्चन करते हैं तो आप यकीन मानिए 99.9% आपका आंसर सही होगा। 99.9% आपका आंसर क्या होगा, सही होगा। बात समझ में आ गई बेटा जी? चलें आगे हम लोग। तो ये थी लाइबिलिटी, ये थी एंट्री आपकी किसकी, लाइबिलिटी को लेकर। ये थी एंट्री आपकी किसकी, लाइबिलिटी को लेकर। अब अगला पॉइंट है हमारा इनकम और एक्सपेंस को लेकर, यानी अगला हेडिंग डालेंगे journal entry, और journal entry किसका, इनकम का, और journal entry किसका, एक्सपेंस का। एक बात याद रखिए बेटा, इनकम चाहे जो भी हो उसका बैलेंस ऑलवेज क्या करेंगे हम, क्रेडिट करेंगे। इनकम चाहे जो भी हो उसका बैलेंस ऑलवेज क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। और एक्सपेंस चाहे जो भी हो उसका बैलेंस क्या करेंगे, ऑलवेज डेबिट करेंगे। जैसे जब आप एक्सपेंस की बात करते हो तो एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा, सैलरी आएगा। एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा, परचेज आएगा। एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा, वेजेस आएगा। एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा, रेंट आएगा। एक्सपेंस के नाम से क्या आएगा, इंटरेस्ट पेड आएगा। क्या आएगा बेटा, इंटरेस्ट पेड आएगा। तो ये सारे के सारे बैलेंस आपके क्या हो जाएंगे, डेबिट हो जाएंगे। और इनके बदले आप क्या करोगे, भुगतान ही तो करोगे। इनके बदले क्या करोगे आप, भुगतान। तो भुगतान किसमें करोगे, या तो कैश के माध्यम से करोगे या तो किसके माध्यम से करोगे, बैंक के माध्यम से। तो कैश के माध्यम से करोगे तो क्या लिखोगे, टू कैश, और अगर बैंक के माध्यम से करोगे तो क्या लिखोगे, टू बैंक। कैश के माध्यम से करोगे तो टू कैश और बैंक के माध्यम से करोगे तो क्या, टू बैंक। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो जितने भी आपके एक्सपेंस हैं सबको आपको डेबिट करना है, बाकी भुगतान तो करना ही करना है ना भाई आपको। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? अच्छा सर, इनकम, इनकम में पैसा मिलेगा कि पैसा जाएगा, ये बताओ। इनकम में पैसा मिलेगा आपको ना, तो अगर इनकम में पैसा मिलेगा तो उस पैसे को क्या करेंगे? पैसा मिल रहा है यानी आपका या तो बैंक बैलेंस बढ़ेगा या तो आपका कौन सा बैलेंस बढ़ेगा, कैश बैलेंस बढ़ेगा। तो इसको पर्टिकुलर को क्या करेंगे हम, डेबिट कर देंगे। और जो आपकी इनकम है, जैसे आपकी इनकम हो गई सेल, आपकी इनकम हो गई कमीशन रिसीव, आपकी इनकम हो गई टू इंटरेस्ट रिसीव, यानी जो भी कुछ आपको रिसीव होगा उसको पर्टिकुलर चीज को आप क्या करेंगे बेटा, क्रेडिट करेंगे। बताइए कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? यानी इनकम है, इनकम है तो वो आपका क्या हो जाएगा, क्रेडिट, एक्सपेंस है तो वो आपका क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा।
बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो ये बेसिक चीजें हैं, बेसिक पोर्शन है आपके किसका, journal entry का। ये आपका क्या है, बेसिक पोर्शन ऑफ क्या है, journal entry है। अब हम कुछ और पॉइंट कंसीडर करते हैं, कुछ और एडिशनल इंफॉर्मेशन उठाते हैं किसकी, journal entry की। सबसे पहला हेडिंग आप सभी लोग डालेंगे ओपनिंग journal entry. कई बार इस तरीके से सवाल आप लोगों से पूछता है कि ये ओपनिंग journal entry नाम की चीज है क्या, ओपनिंग journal entry. ठीक है, देखो ओपनिंग journal entry की पहचान क्या है। ओपनिंग journal entry की पहचान क्या है, वो आपको कहेगा बैलेंस ऑफ एक जनवरी, बैलेंस ऑफ एक जनवरी, कैश पाँच हजार, बैंक दस हजार, डेटर बीस हजार, क्रेडिटर पंद्रह हजार, मशीनरी आठ हजार, land and building, land and building दस हजार। अब आपसे क्वेश्चन कहता है पास journal entry. अब ये जो बैलेंस आपको दिया गया है, ये जो आपको क्या दिया गया है बेटा, बैलेंस दिया गया है, ये बैलेंस कब का है ये बताओ मुझे, ये बैलेंस कब का है, एक जनवरी का। या मैं ये भी तो कह सकता हूं कि सर ये इकतीस दिसंबर का बैलेंस है, बताइए क्या ये मैं कह सकता हूं कि नहीं कह सकता? अरे इकतीस दिसंबर के बाद अगला बैलेंस क्या होता है, एक जनवरी ही तो आता है। अब जब आप ओपनिंग journal entry करेंगे तो कुछ बातें आपको याद रखनी है। क्या सर? जो ओपनिंग journal entry होती है, ध्यान से सुनना, जो आपकी क्या होती है, ओपनिंग journal entry होती है, वो सिर्फ एसेट्स की, लाइबिलिटी की और कैपिटल की ही होती है। यानी opening journal entry is related to the assets, liability and capital. Sir एक बात बताओ, क्या इनकम और एक्सपेंस से रिलेटेड नहीं होगा क्या? इनकम और एक्सपेंस से रिलेटेड नहीं होगा क्या? तो मैं कहूंगा नहीं होगा। अब आपके मन में एक सवाल आएगा, सर क्यों नहीं होगा, काहे नहीं होगा, बताइए। इसलिए क्योंकि इनकम और एक्सपेंस आप ऑलरेडी ट्रायल बैलेंस, आप ऑलरेडी ट्रेडिंग Account या प्रॉफिट एंड लॉस Account में भेज चुके हैं। ऑलरेडी आप ट्रेड, अ, ट्रा-, ट्रेडिंग Account और कहां भेज चुके हैं, प्रॉफिट एंड लॉस Account में भेज चुके हैं, बैलेंस पता कर चुके हैं आप। तो फिर ओपनिंग एंट्री कैसे? अरे ओपनिंग एंट्री तो उनकी होती है जो बैलेंस बचा हो ना।
भाई सैलरी आपने दी, आपने क्या दिया, सैलरी दिया, दस हजार देना था दस हजार दे दिया, तो अगली बार क्या वो आपसे कुछ आके मांगेगा क्या? हाँ ये कह सकते हो कि सर सैलरी दस हजार देना था लेकिन सिर्फ आठ हजार दिए हैं, तो दो हजार अभी बचा है कि नहीं बचा है? तो दो हजार अगर बचा है तो वो आपकी क्या क्रिएट कर गया, लाइबिलिटी क्रिएट कर गया कि नहीं कर गया? सर दस हजार देना था पंद्रह हजार दे दिया, तो पंद्रह हजार यानी अगले का दे दिया ना, तो अगले का दे दिया यानी वो आपकी क्या बन गई, एसेट्स बन गई कि नहीं बन गई? तो जो आप ओपनिंग journal entry करते हैं बाबू, वो सिर्फ किसकी करते हैं, इनकम एक्सपेंस और इनकम को छोड़कर बाकी किसकी करते हैं, एसेट्स, लाइबिलिटी और कैपिटल की करते हैं। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अगर आपको याद हो तो मैंने जब आपको ट्रांजैक्शन बता रहा था, जब मैं आपको क्या बता रहा था, ट्रांजैक्शन बता रहा था, तो मैंने आपको बताया था कि ट्रांजैक्शन आपके पांच तरीके के होते हैं। कितने तरीके के होते हैं? पांच तरीके के होते हैं ना, बताया था कि नहीं बताया था? देखो ये लिखा है ना, capital, liability, income, expense, assets. तो ओपनिंग journal entry किससे रिलेटेड होता है? सिर्फ तीन ट्रांजैक्शन से रिलेटेड होता है। और वो तीन ट्रांजैक्शन क्या है बेटा? या तो वो आपकी एसेट्स होगा, या तो लाइबिलिटी होगा, या तो फिर क्या होगा, कैपिटल होगा। और ओपनिंग एंट्री करने का सबसे शॉर्टकट तरीका बताता हूं, ध्यान से सुनना। लाइबिलिटी और कैपिटल का बैलेंस ऑलवेज क्या होता है? क्रेडिट। तो इसको किस तरफ लिखेंगे? क्रेडिट की तरफ। और एसेट्स का बैलेंस ऑलवेज क्या लिखेंगे हम? डेबिट। यानी जो कुछ एसेट्स है उसे आप डेबिट लिखिए, जो कुछ कैपिटल है या लाइबिलिटी है उसे आप किधर लिखिए? क्रेडिट लिखिए। ठीक है, जैसे यहां पे लिखा है कैश, तो कैश आपके लिए क्या है? एसेट्स है, तो इसका बैलेंस हम कैसे लिखेंगे? कैश अकाउंट डेबिट कितने से? पांच हजार से। फिर क्या लिखा है बेटा? बैंक, कितना है आपका? बैंक अकाउंट डेबिट कितने से? दस हजार से। फिर क्या लिखा है? डेटर, तो डेटर कितने से आपका? डेटर अकाउंट डेबिट कितने से आपका? बीस हजार से। फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या है? क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब क्या होता है? लाइबिलिटी ना। इसको किस में लिखेंगे, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? इसको लिखेंगे क्रेडिट साइड। लेकिन उससे पहले जरा देखो मशीन भी दिया है, पहले मशीन लिख दो। तो मशीन अकाउंट डेबिट कितने से? आठ हजार से। कितने से आपका? आठ हजार से। अब देखिए फिर आगे क्या लिखा है? लैंड एंड बिल्डिंग। तो land and building account debit कितने से? दस हजार से। और फिर उसके बाद टू क्या? क्रेडिटर, कितने से बेटा? पंद्रह हजार से। देखो समझ में आया कि नहीं आया? अब आप कहोगे कि सर एक बात बताओ, आप ऑलवेज कहते थे डेबिट बराबर क्रेडिट, लेकिन यहां तो डेबिट का बैलेंस ज्यादा दिख रहा है मुझे और क्रेडिट का बैलेंस क्या हो रहा है? सिर्फ पंद्रह हजार दिख रहा है। भाई डेबिट का बैलेंस कितना आ रहा है? पांच दस पंद्रह, पंद्रह दस पंद्रह बीस कितना हो गया? पंद्रह बीस पैंतीस ना, पंद्रह बीस पैंतीस, पैंतीस दस, पैंतीस दस पैंतालीस, पैंतालीस आठ, पैंतालीस में पाँच जोड़ेंगे तो पचास हो जाएगा, तिरपन, कितना हो गया तिरपन। देखो डेबिट साइड में कितना आ रहा है तिरपन, लेकिन इधर तो पंद्रह हजार आ रहा है सर। अरे बेटा याद करो, क्या कैपिटल का एक फॉर्मूला बताया था मैंने, कैपिटल बराबर एसेट्स माइनस क्या लायबिलिटी, यानी अगर तिरपन हजार में से अगर मैंने पंद्रह हजार घटा दिया तो क्या मेरा कैपिटल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो सर क्या हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल लिख सकते हैं, क्या दिक्कत है। तो जरा तिरपन हजार माइनस पंद्रह हजार घटाओ कितना आएगा, जल्दी से बताओ। तिरपन हजार माइनस पंद्रह हजार, तो दस हजार घटा तो बचा तिरालीस हजार, तिरालीस हजार में से पाँच हजार और घटा दो, तिरालीस हजार माइनस पाँच हजार, बैलेंस आएगा आपका अड़तीस हजार। तो इधर भी तिरपन हजार हो गया, उधर भी क्या हो गया तिरपन हजार हो गया। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बैलेंस क्लियर हो गया। तो ओपनिंग journal entry समझ में आ गई बेटा, कोई समस्या तो नहीं है? चलिए फिर अब ओपनिंग journal entry के बाद हमारा जो अगला पॉइंट है वो है आपका डिस्काउंट। ठीक है, हेडिंग डालिए जरा सभी लोग, पहले इसको नोट करिए और नोट करने के बाद अगला हेडिंग डालिए सभी लोग, डिस्काउंट। तो अब जब आप डिस्काउंट की बात करते हो बेटा, तो डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? छूट। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? छूट। अब देखो एक चीज जानो, अगर बिजनेस के पॉइंट पे बात करोगे आप, ध्यान से सुनना, अगर आप किसके बात पे करोगे? बिजनेस के पॉइंट पे, तो अगर बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव हो रहा है, बिजनेस को डिस्काउंट क्या हो रहा है बेटा? रिसीव हो रहा है, तो ये बिजनेस के लिए क्या होगा? प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? बताओ। अगर बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव हो रहा है तो प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? प्रॉफिट होगा। और सर एक बात बताओ, मान लो बिजनेस डिस्काउंट अलाउ कर रहा है, डिस्काउंट क्या कर रहा है? अलाउ कर रहा है, तो वो बिजनेस के लिए क्या होगा? लॉस होगा। बात समझ में आ गई। अब सवाल ये उठता है कि सर एक बात बताइए, बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव कब होता है? तो बिजनेस को डिस्काउंट दो कंडीशन में रिसीव होता है। पहला कंडीशन कि जब बिजनेस कोई भी एसेट्स को या गुड्स को क्या करता है? परचेज करता है, मतलब एट द टाइम ऑफ क्या? Purchase. At the time of क्या बेटा? परचेज। और दूसरा at the time of payment, at the time of क्या? पेमेंट। तो बिजनेस को डिस्काउंट कब रिसीव होता है? At the time of purchase और at the time of payment. बात समझ में आ गई बेटा। फिर डिस्काउंट अलाउ कब होता है? बिजनेस डिस्काउंट अलाउ कब करता है? बिजनेस डिस्काउंट दो कंडीशन में अलाउ करता है, at the time of sale या फिर at the time of amount receive.
अमाउंट रिसीव। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया बेटा, इतना बताओ जल्दी से। अब डिस्काउंट रिसीव बिजनेस के लिए प्रॉफिट है तो इसका बैलेंस क्या होगा? क्रेडिट। डिस्काउंट अलाउ है, लॉस है तो इसका बैलेंस क्या होगा? डेबिट। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? चलें बेटा आगे, आगे चलें। तो अब देखो डिस्काउंट से रिलेटेड एंट्री देखते हैं, एक बार अलाउ वाला भी देखते हैं और एक बार कब देखते हैं, रिसीव वाला भी देखते हैं। ठीक है, तो इधर हमने लिख दिया क्या, डिस्काउंट अलाउ। अब इधर हमने क्या लिख दिया, डिस्काउंट रिसीव। डिस्काउंट अलाउ और डिस्काउंट रिसीव कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, कब रिसीव होता है और कब अलाउ होता है। ठीक है, पहला point, good sold of rupees twenty thousand at नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया। कभी कभी ऐसा बार्गेनिंग होता है कि नहीं होता, या उन्नीस हज़ार नहीं, नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया। कल मैं बताऊं एक बात, कल मैं सामान लेने गया आपके चौक में ही, एक हमारे अच्छे मित्र हैं, मुकेश नाम है उनका। तो बिल आया था आपका चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। बिल कितना आया था? चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। मैं लिख दे रहा हूँ चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। तो मैंने कहा मुकेश भैया बताओ कितना देना है, तो उन्होंने कुछ जोड़ा जोड़ा जोड़ा, उन्होंने कहा भैया सैंतालीस सौ रुपया दे दीजिए। तो इसका मतलब नब्बे रुपये का उन्होंने मुझे क्या दे दिया बेटा, डिस्काउंट। हमारे लिए एज अ परचेजर नब्बे रुपया क्या है, प्रॉफिट है। एज अ सेलर उनके लिए नब्बे रुपया क्या है, लॉस है। बात समझ में आ गई? इस कॉन्सेप्ट पे आपको चलना है कि आपको रिसीव हो रहा है या आपको अलाउ हो रहा है, ये आपको देखना है। यहां पे आप सामान बेच रहे हैं, कितने का सामान बेच रहे हैं, बीस हजार का, लेकिन पैसा कितना मिल गया, उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे, यानी दस रुपया नहीं मिला, डिस्काउंट हो गया ना। तो एंट्री क्या होगी देखिए जरा, आपको पैसा कितना मिला, कैश अकाउंट डेबिट उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे रुपया। अच्छा, डिस्काउंट अलाउ किया है आपने, तो डिस्काउंट अलाउ जब हम करते हैं तो वो हमारे लिए क्या होता है, लॉस। और लॉस का बैलेंस क्या होता है, डेबिट। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, डिस्काउंट, यानी अगर डिस्काउंट डेबिट है तो इसका मतलब ये क्या है, लॉस है। और फिर उसके बाद टू क्या आपका सेल, कितने से, बीस हजार से। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा कि सर एक बात बताइए, दिमाग में ये आएगा कि सर एक बात बताइए, हम डायरेक्ट एंट्री उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे से, उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे से क्यों नहीं किए, बीस हज़ार से ही क्यों किए? अरे भैया आपके पास गुड्स कितने का जा रहा है, बीस हज़ार का जा रहा है ना। फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल क्या कहता था, सब कुछ रिकॉर्ड करना है। दस रुपए का डिस्काउंट दिया है या दस रुपए का डिस्काउंट मिला है, उसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, रिकॉर्ड करना पड़ेगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? एक और क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा। एक डेटर है, एक क्या है बेटा, डेटर है, ठीक है, दस हजार का डेटर है। इसने क्या किया कि नौ हजार पाँच सौ रुपया paid in full settlement, paid in full settlement. ये शब्द ध्यान से सुनिएगा। फुल सेटलमेंट का मतलब क्या होता है कि इसके बाद ना तो लेना है ना तो देना है, फुल सेटलमेंट। मैं आपको बताऊं, एक बार मेरे घर पे काम चल रहा था, तो जो प्लम्बर थे उन्होंने कहा कि भैया, क्योंकि पुराना गेट हटवा के हमें नया गेट लगवाना था। मैंने कहा ठीक है, पुराना गेट क्या करेंगे, बेच देंगे। तो प्लम्बर ने कहा कि भैया हमको ये गेट दे दीजिए और बाकी पैसा हम एडजस्ट कर लेंगे। मैंने कहा ठीक है, कितने में लेंगे आप ये गेट? तो उन्होंने कहा भैया पचपन सौ रुपया हम आपको दे देंगे। हमने कहा ठीक है। तो पचपन सौ रुपया हमने में हमने क्या किया कि उनको बेच दिया, ठीक है। अब एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, उन्होंने पैसे नहीं दिया, कहाँ से ना ले। मैं कहूँ भैया पैसवा दो, तो कहें भैया अम्मा बीमार है, मेहरारू बीमार है, लड़का बीमार है, मतलब दुनिया भर की कहानी। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। एक महीना, दो महीना, तीन महीना करते करते नौ दस, हमको लगता है एक एक साल बीत गया। एक दिन इत्तेफाक से वो टकरा गए हमसे। मैंने कहा कहो कितना देवे का है पैसा, देबा ओबा कि ना देबा? कहे भैया हमरे लगे खाली पाँच हजार पड़ा है। हम कहे लावा दिया, लावा दिया, तुरंत दिया। अब उसके बाद कितने, कितना देना था उनको, कितना मैंने लिया। उसके बाद मैंने कहा कि भैया करे बाद न तो से हम तो का हम जानी थे न तू हम का जाना था, यानी ये क्या हो गया, फुल सेटलमेंट हो गया। पाँच सौ लेना था मुझसे, लेकिन मैंने क्या कहा कि अब नहीं लूंगा, जाओ, छोड़ दिया, यानी डिस्काउंट दे दिया कि नहीं दे दिया। तो आप डिस्काउंट अलाउ किस कंडीशन में करते हैं, दो कंडीशन में ना, सेल और अमाउंट रिसीव। सेल और क्या, अमाउंट रिसीव। देखो दस हजार का था, मिलना कितना था दस हजार, लेकिन कितना उसने दिया सिर्फ नौ हजार पांच सौ, वो भी फुल सेटलमेंट। तो आप एंट्री क्या करोगे, कैश कितने से, नौ हजार पांच सौ से, डिस्काउंट कितने से, डिस्काउंट Account डेबिट कितने से, 500 से, और फिर यहाँ पे टू क्या, डेटर कितने से आपका, 10,000 से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया बेटा जी? आगे चलें तो ये तो हो गया डिस्काउंट अलाउ की कहानी, डिस्काउंट अलाउ की journal entry. अब बारी है डिस्काउंट रिसीव की, मतलब अब हमें रिसीव होगा, हमें यानी किसको, बिजनेस को। और बिजनेस को डिस्काउंट कब रिसीव होता है भाई? दो कंडीशन में, जब हम सामान परचेज करते हैं या जब हम पेमेंट करते हैं। तो हमने क्या किया कि परचेज कर लिया, purchase goods of rupees 10,000 at 10% discount. बेटा 10,000 का सामान 10% डिस्काउंट पे हमने खरीदा, 10,000 का सामान हमने क्या किया, 10% डिस्काउंट पे खरीदा। तो हमने सामान कितने का खरीदा ये बताओ सबसे पहले। भाई 10,000 का था, 10% डिस्काउंट यानी 10,000 माइनस 10% डिस्काउंट कितना हो जाएगा, 1,000 ना। तो हमको कितना रुपया भुगतान करना पड़ेगा, लेकिन हमको सामान मिला कितने का, तो यानी हम एंट्री क्या करेंगे, परचेज Account डेबिट कितने से, 10,000 से। हमने कैश कितना दिया, 9,000, तो हमें डिस्काउंट भी कितना मिल गया, डिस्काउंट भी हमें कितना मिल गया, 1,000। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो यानी जब आपका डिस्काउंट डेबिट होता है तो वो आपके लिए लॉस होता है, और डिस्काउंट अगर क्रेडिट हो रहा है तो वो आपके लिए क्या होगा, प्रॉफिट होगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? इसमें कोई दिक्कत तो नहीं, समस्या तो नहीं? चलो आगे देखते हैं। अब इस डिस्काउंट से रिलेटेड तो एंट्री हमने सीख ली, अब इस डिस्काउंट के टाइप को भी हमें सीखना पड़ेगा। इस डिस्काउंट के किसको सीखना पड़ेगा, टाइप को भी हमें सीखना पड़ेगा। और जब आप डिस्काउंट के टाइप की बात करते हो तो डिस्काउंट के दो टाइप होते हैं। एक होता है आपका ट्रेडिंग डिस्काउंट या एक होता है आपका ट्रेड डिस्काउंट। क्या होता है बेटा, ट्रेड डिस्काउंट। और दूसरा होता है आपका कैश डिस्काउंट। क्या होता है बेटा, कैश डिस्काउंट। ठीक है, ध्यान से सुनना। जो ट्रेड डिस्काउंट होता है उसकी हमें journal entry नहीं करनी होती है। जो ट्रेड डिस्काउंट होता है उसकी हमें journal entry करने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन जो कैश डिस्काउंट होता है इसकी हमें journal entry करनी होती है। ध्यान से सुनिएगा, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है वो बिफोर द सेल दिया जाता है। कब दिया जाता है? बिफोर द सेल दिया जाता है। और जो कैश डिस्काउंट होता है वो आपका कब दिया जाता है? आफ्टर the कब दिया जाता है आपका? आफ्टर द सेल दिया जाता है। क्लियर हो गया बेटा? अच्छा, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है इसका ऑब्जेक्टिव होता है इंक्रीज, इंक्रीजिंग द सेल। इसका जो ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है आपका? इंक्रीजिंग द सेल। ठीक है बेटा। और जो कैश डिस्काउंट होता है इसका ऑब्जेक्टिव होता है receiving cash quickly, receiving cash quickly, यानी जल्द से जल्द हमको पैसा क्या हो जाए, मिल जाए, जल्द से जल्द हमको पैसा क्या हो जाए, मिल जाए। एक चीज और जानना, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है वो कैश प्लस क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ होता है। चाहे आप सामान कैश में खरीदो चाहे आप क्रेडिट में खरीदो, ट्रेड डिस्काउंट है तो देना पड़ेगा। और अगर कैश डिस्काउंट की बात करोगे, अगर आप किसकी बात करोगे, कैश डिस्काउंट की बात करोगे, तो कैश डिस्काउंट सिर्फ किस ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ है, कैश ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ है। कई बार इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि, अ, give the difference between the trade discount and the cash discount. लिख लेंगे कि नहीं लिख लेंगे, हो जाएगा। ये तो अरे भैया इतना मतलब, अरे तो कम से कम देखे होते यार सिस्टम पे। चलो बेटा आगे चलें। तो ये हो गया आपका क्या, ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का डिफरेंस। आगे देखेंगे, चलो बेटा आगे देखेंगे। तो ये आपका ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का डिफरेंस था। अब बारी है आपके नेक्स्ट पॉइंट की, जिसे हम कहते हैं कंपाउंड एंट्री। क्या कहते हैं बेटा? Compound entry. सर ये कंपाउंड journal entry क्या होता है? इसको एक, इसका एक और नाम है मिक्स journal entry. क्या नाम है बेटा? Mix journal entry. होता क्या है कि जब सेम डेट पर, क्या बोला मैंने, सेम डेट पर Same nature of transaction, same nature of transaction deal किए जाएं तो उनको अलग अलग एंट्री ना करके एक में लिख दिया जाता है। जैसे रेंट, सैलरी, वेजेस, बताओ ये इनका नेचर क्या है? एक्सपेंस ही तो है। इनका नेचर क्या है आपका? एक्सपेंस है। मैंने यहां पे लिख दिया कमीशन रिसीव, क्या लिख दिया बेटा? कमीशन रिसीव, रेंट रिसीव, क्या लिख दिया? रेंट रिसीव लिख दिया, ठीक है, इंटरेस्ट रिसीव लिख दिया। तो इनका भी नेचर क्या है? सेम ही तो है। एक आपका एक्सपेंस है, दूसरा आपका क्या है? इनकम है। तो आपको क्या करना है, देखो अभी तक आप अगर रेंट की एंट्री करते थे तो आप एंट्री करते थे rent account debit to cash account. Salary की अगर आप एंट्री करते थे तो salary account debit to cash account. Wages की एंट्री करनी रहती थी तो wages account debit to cash account. भैया इतना तामझाम करने की जरूरत नहीं है, आप सीधा एक एंट्री कंपाउंड वाली करो। क्या? Rent account debit, salary account debit, wages account debit, wages account क्या डेबिट, और फिर टू क्या आपका कैश, यानी सब बैलेंस जोड़कर यहां पे आप क्या कर दीजिए, लिख दीजिए। सब बैलेंस जोड़कर यहां पे क्या कर दीजिए आप, लिख दीजिए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बात समझ में आ गई? अच्छा सर इसकी एंट्री क्या होगी, जो कमीशन रिसीव, रेंट रिसीव या इंटरेस्ट रिसीव? अरे तो पैसा ही तो रिसीव होगा, तो कैश अकाउंट डेबिट टू क्या कमीशन, टू क्या आपका कमीशन, टू क्या रेंट रिसीव, टू क्या इंटरेस्ट रिसीव। बताओ कंपाउंड एंट्री क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? यानी कंपाउंड एंट्री का मतलब है कि जहां पे सेम डेट, कंडीशन क्या है बेटा, दो कंडीशन चेक करना, क्या सेम डेट और जो नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन वो होने चाहिए वो क्या होने चाहिए बेटा, सेम नेचर के होने चाहिए, तो आप लिख सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि आप इनकम और एक्सपेंस दोनों को मिक्स करके लेके चलो, तब नहीं मन, तब नहीं सही होगा। क्लियर हो गया बेटा जी? चलिए फिर तो कंपाउंड एंट्री के बाद आपका अगला पोर्शन क्या है जो आपकी किताब का है, recording of the bank transaction. अगली जर्नल, अगला हेडिंग क्या है आपका, रिकॉर्डिंग ऑफ बैंक ट्रांजैक्शन, ध्यान देंगे, या journal entry of bank, journal entry related to bank transaction, related to क्या, बैंक ट्रांजैक्शन। ठीक है बेटा, journal entry related to क्या आपका, बैंक ट्रांजैक्शन। पॉइंट क्लियर हो गया। तो अब इसमें सर क्या क्या एंट्री होगी, आइए देखते हैं। सबसे पहली आपकी जो, जो पोर्शन रहता है वो रहता है आपका क्या, कैश डिपॉजिट इनटू बैंक। दूसरा होगा आपका कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक, फिर चेक रिसीव फ्रॉम डेटर। ये चार चार लाइन छोड़कर लिखिएगा, ठीक है। Cheque receive from debtor, deposit same date, deposit same date, ठीक है। Cheque receive from debtor, deposit क्या आपका, सेम डेट, ठीक। अभी फिर मैं इस स्लाइड पे लौटूंगा, अभी आगे देखेंगे। Cheque receive from debtor, cheque receive from debtor, deposit after deposit another date, ठीक है, डिपॉजिट अनदर डेट। ध्यान दीजिए, पहले इतना सीख लेते हैं फिर आगे सीखेंगे। तो पहला पॉइंट क्या है बेटा, कैश डिपॉजिट इनटू बैंक, ठीक है। तो कैश डिपॉजिट इनटू बैंक यानी बैंक का ही, आपके बिजनेस का ही तो ये ट्रांजैक्शन है। तो कैश डिपॉजिट इनटू बैंक का मतलब क्या है कि आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये आपके लिए क्या है, एसेट्स है, तो इसको क्या करेंगे, क्रेडिट की डेबिट, इसको क्या करेंगे सर, क्रेडिट करेंगे। बैंक आपके लिए एसेट्स है, बढ़ रही है, तो क्या करेंगे, इसको डेबिट करेंगे। तो यानी यहाँ पे हमारी जो एंट्री बनेगी वो एंट्री क्या बनेगी आपकी, देखिए जरा, bank account debit to cash account, bank account debit to क्या आपका, कैश Account. यानी जब आपका कैश डिपॉजिट किया जाएगा कहाँ पे, बैंक में। उसके बाद कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक। तो कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक का मतलब क्या है कि भाई सीधी सी बात है, आप अब आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा। ये आपके लिए एसेट्स है, क्या करेंगे इसको, डेबिट करेंगे। ये आपकी क्या है, ये भी एसेट्स है, घट रही है तो क्या करेंगे, इसको क्रेडिट करेंगे। तो यानी यहाँ पे हमारी जो एंट्री बनेगी वो क्या बनेगी आपकी, Cash account debit to क्या आपका? Bank. Cash account debit to क्या बेटा आपका? बैंक। अच्छा एक चीज और सुनिए बेटा, जहां पे कैश और बैंक दोनों एक साथ आते हैं उस एंट्री को हम लोग कहते हैं काउंट्रा एंट्री। उस एंट्री को हम लोग क्या कहते हैं आपका? काउंट्रा एंट्री। किसी ने पूछा कि भैया काउंट्रा एंट्री क्या होता है, तो आप सीधा कहना कि सर जहां पे कैश और बैंक दोनों एक साथ आ जाएं। तो जरा देखिए पहले और दूसरी एंट्री में कैश और बैंक दोनों दोनों एक साथ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? दोनों एक साथ आ रहे हैं ना बेटा। चलें आगे, अब हम नोट करो जरा जल्दी से। चलिए बेटा आगे देखेंगे। तो अब अगला पॉइंट क्या है आपका? Cheque receive from debtor and deposit same date. ध्यान दीजिएगा, चेक रिसीव हुआ है किससे? डेटर से। तो डेटर आपकी क्या थी? एसेट्स थी ना। अब वो डेटर नाम की एसेट्स आपकी क्या हो जाएगी? बढ़ेगी कि घटेगी? सर घट जाएगी। और आपने सेम डेट पे बैंक में जमा कर दिया तो आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा कि घटेगा? सर बढ़ जाएगा। तो डेटर एसेट से घटेगी तो क्या करेंगे? क्रेडिट। बैंक एसेट से बढ़ेगी तो क्या करेंगे? तो एंट्री क्या हो जाएगी आपकी? हाँ, bank account debit to debtor account. Bank account debit to क्या आपका? Debtor account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया बेटा? चलिए आगे देखेंगे। तो देखो आ, ये तो हो गया आपका जब आप सेम डेट पे जमा कर रहे हो। सर क्या हो अगर हम किसी अनदर डेट को जमा करें? तो अगर आप अनदर डेट को जमा करेंगे तो आपको दो एंट्री करनी पड़ेगी। एक एंट्री आपको करनी पड़ेगी जब आपको चेक रिसीव होगा, व्हेन चेक रिसीव, और दूसरी एंट्री कब करेंगे? व्हेन व्हेन चेक डिपॉजिट। ठीक है, तो आपको दो अलग अलग एंट्री करनी पड़ेगी। रिसीविंग की डेट पे एंट्री करनी पड़ेगी और जब आप बैंक में क्या करेंगे? जमा करेंगे। अब दो दिन बाद जमा करो, तीन दिन बाद जमा करो, दस दिन बाद जमा करो, जब जमा करोगे तो करना पड़ेगा। ठीक है बेटा, तो क्या एंट्री करेंगे? पहली एंट्री जब आपको चेक रिसीव होगा तो भाई सीधी सी एंट्री वही, डेटर, डेटर क्या हो जाएगा हमारा? घट जाएगा ना। डेटर क्या हो जाएगा हमारा? घट जाएगा। अब यहाँ पे हमारा बैंक बैलेंस तो बढ़ नहीं रहा है, ना ही कैश बैलेंस बढ़ रहा है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे चेक इन हैंड। क्या लिखेंगे बेटा? Cheque in hand account debit to debtor account.
Cheque in hand account debit to क्या आपका? डेटर Account. क्लियर हो गया बेटा? अब फिर उसके बाद जब आप उस चेक को बैंक में जमा करोगे तो फिर अब आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो आप क्या एंट्री करोगे यहाँ पे अब? Bank account debit to cheque in hand. क्या लिखोगे बेटा? Cheque in hand. अब जरा ध्यान से देखना, ये चेक इन हैंड, ये डेबिट, ये cheque in hand, debit, credit cut गया कि नहीं कट गया? आपकी आखिरी में फाइनल एंट्री क्या बनकर आई है ये बताओ? आपकी फाइनल एंट्री क्या बनकर आई है? आपकी फाइनल एंट्री यही तो बनकर आई है, बैंक Account डेबिट टू क्या? डेटर। यही तो फाइनल एंट्री बनकर आई है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो जब आप चेक रिसीव करेंगे, चार दिन बाद जमा करोगे, तो जब चार दिन बाद जमा करोगे तो ये एंट्री करोगे, और जब चेक रिसीव करोगे तो फिर ये एंट्री करोगे। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? चले आगे। अब देखिए, ये तो हो गया आपको receiving of cheque. Sir cheque आप इशू भी तो करते हो, चेक इशू भी तो होता है कि नहीं होता है? लिखो जरा, cheque issue to creditor, cheque issue to क्या? क्रेडिटर। तो अगर आपने क्रेडिटर को चेक इशू किया है तो इसका मतलब जरा बताओ मुझे, आपका क्रेडिटर, क्रेडिटर यानी आपकी लाइबिलिटी ना, क्रेडिटर यानी आपकी क्या बेटा? लाइबिलिटी। और लाइबिलिटी आपकी बढ़ेगी कि घटेगी? आपकी क्रेडिटर नाम की लाइबिलिटी क्या हो जाएगी? घट जाएगी। और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा? घट जाएगा। तो क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी घटती है तो क्या करते हैं? डेबिट। बैंक बैलेंस घटता है तो क्या करते हैं? क्रेडिट। तो एंट्री क्या होगी बेटा हमारी यहाँ पे? Creditor account debit to bank account. Creditor account debit to क्या आपका? Bank account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई समस्या तो नहीं? अच्छा सर एक बात बताओ, कभी-कभी ऐसा होता हो सकता है क्या कि मान लीजिए हमने चेक कस्टमर से मिला हो और वो चेक का डिसऑनर हो जाए, क्या कभी ऐसा हो सकता है क्या? अरे हंड्रेड एंड टेन परसेंट हो सकता है। जो कस्टमर से चेक मिला है वो भी डिसऑनर हो सकता है, जो चेक आपने दिया है वो भी डिसऑनर हो सकता है। सर क्या उसकी अलग से एंट्री करनी पड़ेगी? You are the accountant बेटा। An account is the language of business.
You are the accountant and account is the language of the business. सब करना पड़ेगा, सब करना पड़ेगा। यानी ये जो डेटर से आपको चेक मिला था, ये जो डेटर से आपको क्या मिला था, चेक मिला था, वो चेक क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। अब कुछ बच्चों को दिमाग में आ रहा होगा कि सर गलती कर दी है commerce लेकर। कितने लोगों के दिमाग में आ रहा है ये? बेटा एक बात बताओ, एक बात बताओ, एक महीने का चैप्टर अगर आप एक लेक्चर में पढ़ोगे कठिन तो लगेगा ही ना। चलिए चेक देखो, customer cheque, customer cheque dishonour, customer cheque क्या बेटा, डिसऑनर, और creditor cheque dishonour, creditor cheque आपका क्या, डिसऑनर। तो अगर कस्टमर चेक डिसऑनर है तो यानी आपने जब कस्टमर का नाम देखो, जब आप डेटर से चेक मिल रहा था, डेटर यानी कस्टमर, ध्यान से सुनो, डेटर यानी क्या आपका कस्टमर। अब ये आपने एंट्री क्या की थी, bank account debit to debtor ना, आपने यही तो एंट्री की थी, इसी का उल्टा कर दीजिए, इसी का क्या कर दीजिए आप, उल्टा कर दीजिए। यानी आप यहाँ पे लिखेंगे, अब डेटर फिर से क्रिएट हो जाएगा, तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, debtor account debit to dishonour of cheque, dishonour of cheque, bank मत लिख दीजिएगा, ठीक है, dishonour of the cheque. Clear हो गया बेटा। और यहां पर जो आप एंट्री कर रहे थे cheque account creditor account debit to bank, तो अब यहां पे क्या लिखेंगे, dishonour of cheque account debit to क्या बेटा, क्रेडिटर, तो क्या आपका क्रेडिटर, यानी फिर से हमारी लायबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एक में हमारी एसेट्स फिर से क्रिएट हो जा रही है और दूसरे में हमारी लायबिलिटी फिर से क्या हो जा रही है, क्रिएट हो जा रही है। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया? आ गया। हाँ तो कहना ही पड़ेगा भैया, नहीं कहोगे तो काम कैसे चलेगा। चलो अब आखिरी टॉपिक की तरफ हम लोग चलते हैं, और आखिरी टॉपिक है आपका स्पेशल journal entry. लेकिन स्पेशल journal entry की अगर हम बात करें तो स्पेशल journal entry आपकी लगभग है छह ठो, खाली ज़्यादा नहीं है, ठीक है। चलें आगे बेटा, तो अगला हेडिंग डालेंगे सभी लोग स्पेशल journal entry.
तो स्पेशल journal entry में सबसे पहला पॉइंट आता है आपका बैड डेप्ट। लिखिए बेटा, हेडिंग डालेंगे journal entry स्पेशल डालकर journal entry related to bad डेप्ट and bad डेप्ट रिकवरी, बैड डेप्ट रिकवरी। ध्यान से सुनना बेटा, journal entry related to the bad डेप्ट and bad डेप्ट रिकवरी। ध्यान से सुनना भाई, बैड डेप्ट का मतलब क्या होता है कि अब हमको पैसा नहीं मिलेगा, और बैड डेप्ट रिकवरी का मतलब है क्या कि जो पैसा हमारा डूब गया था वो पैसा हमको मिल जाए, जो पैसा हमारा डूब गया था वो पैसा हमें क्या हो जाए, मिल जाए। जैसे एक डेटर है जिसका नाम है मान लीजिए अरसलान, एक हजार रुपया उसको देना था, अब वो क्या हो गया, दिवालिया हो गया। क्या हो गया बेटा, दिवालिया हो गया। उसने कहा सर हम दिवालिया हो गए हैं, हम बर्बाद हो गए हैं, लेकिन हम वादा करते हैं आपको हम पचास पैसा देंगे एक रुपए के बदले। पचास पैसा देंगे लेकिन किसके बदले, एक रुपए के बदले। अब एक बात बताओ, मिलना कितना था, एक हजार, लेकिन अब एक रुपए के बदले पचास पैसा मिलेगा, यानी एक हजार गुणे पचास पैसा यानी कितना, पाँच सौ ही तो मिलेगा। क्या पाँच सौ मिलेगा क्या बाकी? नहीं सर, यानी पाँच सौ आपका कैश होगा और पाँच सौ आपका क्या हो जाएगा, बैड डेप्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, बैड डेप्ट हो जाएगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो सर यहाँ पे एंट्री क्या होगी, यहाँ पे एंट्री होगी बेटा बैंक अकाउंट डेबिट कितने से, पाँच सौ, और बैड डेप्ट यानी आपके लिए लॉस है तो बैड डेप्ट अकाउंट डेबिट कितने से, पाँच सौ से, और फिर आपका टू डेटर कितने से बेटा, एक हजार से। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब ये तो हो गई आपकी बैड डेप्ट वाली एंट्री। अब सोचो कुछ दिन के बाद इसके पास पैसा आ गया, इसने कहा सर दो सौ पचास रुपया मैं आपको और दे दे रहा हूं। मैंने कहा लाओ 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 <laughs> लाओ, क्या दिक्कत है, लाओ। यानी बैड डेप्ट क्या हो गई, रिकवरी हो गई। तो यानी आपका कैश बैलेंस क्या एंट्री करेंगे, कैश अकाउंट डेबिट कितने से, दो सौ पचास, और यहां पे क्या लिखेंगे बेटा, बैड डेप्ट रिकवरी। बैड डेप्ट क्या, रिकवरी कितने से, दो सौ पचास से। कितने से आपका, दो सौ पचास से। मतलब जितना आपको बैड डेप्ट रिकवरी होगा सिर्फ उतना रुपया ही आपको क्या करना है बेटा, लिखना है। बताओ बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, अब ये मत कहना कि सर जितना बचा है उतना लिखेंगे, नहीं नहीं, जितना रिकवर हो चुका है। क्लियर हो गया बेटा? तो ये थी आपकी entry, uh, related to the bad डेप्ट एंड बैड डेप्ट रिकवरी। अब अगली एंट्री देखते हैं सर।
चलिए अगली एंट्री देखते हैं बेटा, नोट करिए जल्दी से, एक मिनट नोट करिए। चलो अगला देखेंगे बेटा, अगला हेडिंग डालेंगे journal entry related, journal entry related outstanding expense and prepaid expense. Outstanding expense and क्या आपका प्रीपेड एक्सपेंस। अच्छा एक बात बताइए, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस आपके लिए क्या है बेटा? लाइबिलिटी है ना भाई, फ्यूचर में देना रहेगा। और प्रीपेड एक्सपेंस आपके लिए क्या है? एसेट्स है, क्योंकि फ्यूचर में आप इसका इस्तेमाल करेंगे। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस यानी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी, ये इसका बैलेंस क्या करेंगे हम? क्रेडिट। और प्रीपेड एक्सपेंस होगा तो इसका बैलेंस हम क्या करेंगे बेटा? डेबिट करेंगे। एग्जाम्पल से समझें, देखो जैसे मान लीजिए कि आपको सैलरी देनी थी दस हज़ार रुपये, आपको सैलरी देनी थी कितनी? दस हज़ार रुपये। आपने सिर्फ आठ हज़ार रुपया पे किया। आपने कितना रुपया पे किया? आठ हज़ार। तो इसका मतलब अभी दो हज़ार रुपया क्या है बेटा, आउटस्टैंडिंग पड़ा है कि नहीं पड़ा है? कितना पड़ा है? दो हज़ार रुपया आउटस्टैंडिंग पड़ा है कि नहीं पड़ा है? तो क्या एंट्री करेंगे सर यहाँ पे, देखिए जरा, सैलरी Account डेबिट कितने से? दस हज़ार से। कितना पे किया आपने? टू कैश, कितना पे किया? आठ हज़ार। और कितना आउटस्टैंडिंग हो गया? तो क्या लिखेंगे? आउटस्टैंडिंग सैलरी कितने से? दो हज़ार से। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? और सर मान लो सर, मान लो सर हमने दस हज़ार देना था लेकिन पंद्रह हज़ार दे दिया, अच्छी बात है, पंद्रह हज़ार दे दिया, तो इसका मतलब पाँच हज़ार आपके लिए क्या हो गया? प्रीपेड हो गया कि नहीं हो गया, है ना? तो एंट्री क्या होगी जरा देखो, सैलरी देना कितना था?
सर देना तो दस ही हज़ार था, तो यहाँ पे सैलरी Account डेबिट कितने से? दस हज़ार से, लेकिन आपने पे कितना कर दिया? टू कैश कितना पे कर दिया आपने? पंद्रह हज़ार। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा? प्रीपेड सैलरी Account डेबिट। कितने से बेटा? पाँच हज़ार से। कितने से आपका? पाँच हज़ार से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो अगर प्रीपेड सैलरी है, प्रीपेड एक्सपेंस है, तो उसका बैलेंस क्या हो जाएगा? डेबिट। और अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है तो उसका बैलेंस क्या हो जाएगा? क्रेडिट। बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा सबका? कोई ऐसा जो कहे सर अभी क्लियर नहीं हुआ, हो गया क्लियर बेटा? चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली हेडिंग सभी लोग डालेंगे journal entry related to the accrued income and advance income. ठीक है, यानी एक्रूड इनकम, एक्रूड इनकम और ये हो गया आपका क्या? एडवांस इनकम। अगला हेडिंग देखेंगे accrued income and advance income. ध्यान से समझिए, एक्रूड इनकम का मतलब क्या होता है कि आपको पैसा मिलना था, देखो बेटा आपको कमीशन रिसीव होना था, आपको क्या रिसीव होना था? कमीशन। बीस हजार का कमीशन रिसीव होना था, लेकिन सिर्फ आपको पंद्रह हजार ही रिसीव हुआ है, तो इसका मतलब पाँच हजार अभी रिसीव होना बाकी है। पाँच हजार क्या हो गया? रिसीव होना बाकी है। तो ये पाँच हजार आपके लिए क्या हो जाएगा? एक्रूड इनकम हो जाएगा, एक्रूड कमीशन हो जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? तो अब देखिए एक्रूड कमीशन आपके लिए क्या होता है, एक बात बताइए, एक्रूड इनकम आपके लिए क्या होता है? एसेट्स होता है कि नहीं होता बेटा? एसेट्स होता है। तो इसका बैलेंस हम क्या करेंगे? डेबिट। और एडवांस इनकम आपके लिए क्या होता है? लाइबिलिटी। अभी कुछ देर में चर्चा करेंगे। तो इसकी फिर क्या एंट्री होगी जरा बताना मुझे। एंट्री क्या होगी? कैश Account डेबिट कितने से? पंद्रह हजार से। और टू कमीशन, कमीशन कितने से? भाई बीस हजार से मिलना था ना, तो पाँच हजार आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक्रूड, यानी यहाँ क्या लिखेंगे? एक्रूड कमीशन। क्या लिखेंगे बेटा? Accrued commission account debit, accrued commission account debit. Spelling लिख लीजिएगा, जगह नहीं थी इसलिए मैंने गिज बिचा दिया।
हाँ, गिच पिचा दिया। नहीं होता। बचपन में क्या करते थे हम, सच बताएं, हम तो बचपन में यही करते थे। कोई स्पेलिंग नहीं समझ में आती थी तो वहीं दो तीन ऐसे घिच पिचा देते थे। सोचते थे कि टीचरवा समझ जाएगा, लेकिन टीचर हमारे हमसे ज़्यादा समझदार, वो वहीं पे ऐसे क्या करते थे, अगर घिचपिचाया है तो हे ऐसे लिखते थे, इसे गोला करते थे, कहते थे विपुल मिश्रा यहाँ आओ, मैं कहता था गया आज। <laughs> ठीक है, तो जब भी मेरा क्लास में नाम अनाउंस होता था तो मैं जान जाता था कि आज शनिचर सवार है मेरे सर पे। ठीक है, चलो आगे देखेंगे। टीचर लोग पीटते थे, मेल टीचर पीटते थे, लेकिन फीमेल टीचर नहीं पीटती थी। ये बात सही है, ये बात सही, मैं मानता हूँ। ठीक है, यहाँ तक कि जो हमारी टीचर होती थी, एक मैम है, आ, क्या कहते हैं, हम नहीं याद आ रहा है, सुलेखा मैम। तो सुलेखा मैम तो इतन, इतनी ज़्यादा अच्छी हैं, भगवान उनको बहुत लंबी उम्र दें, स्वस्थ रहें वो, इतनी अच्छी मैम है कि जब भी, भी हम कभी उदास होते थे तो आके हमको चॉकलेट खिलाती थी। ठीक है। <clears throat> और मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, मैं आपको एक बात बताऊं, क्लास टेंथ प्रैक्टिकल होता है, बायो का प्रैक्टिकल अलग होता है, केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल अलग होता है और फिजिक्स का प्रैक्टिकल अलग होता है। ठीक है, क्लास टेंथ में, और तीनों मिला के बीस नंबर होते हैं। यही कहानी होती है ना, अभी भी यही होती है। तो जब मेरा टेंथ का प्रैक्टिकल था, मैंने बायो का दे दिया, फिजिक्स का दे दिया, बना था मेरा वो क्या कहते हैं, वो फाइल वाइल बनती है ना, वो बनती है, लेकिन केमिस्ट्री वाला मेरा बाकी था, क्योंकि केमिस्ट्री वैसे ही मेरी दुश्मन थी। उदास हैरान स्कूल की फील्ड में खड़े थे हम, मैम आई, कहीं क्या हो गया विपुल? मैंने कहा मैम वो केमिस्ट्री वाला मेरा नंबर ख़राब हो गया। कहीं काहे? कहे मैम फाइल नहीं बनी है और जो मैम है वो भी आप जैसी नहीं है। <laughs> कहीं कोई बात नहीं चलो। आप यकीन नहीं मानोगे, उन्होंने अपने हाथ से दस में से दस दिया था। खैर भगवान उनको स्वस्थ रखे। ठीक है, अब देखो एक चीज़ जानो बेटा, क्या होता है मैं आपको बताऊं, जब हम लोग छोटे रहते हैं तो हमारी जो सोच रहती है वो भी बहुत छोटी रहती है। जैसे जैसे हम लोग बड़े होते हैं वैसे हमारी सोच का जो दायरा होता है वो बढ़ जाता है। अगर कोई टीचर हमको प्यार से कुछ भी बोल रहा है तो हम अक्सर उसके बारे में गलत सोच लेते हैं।
जबकि आपको ये सोचना चाहिए कि भैया हो सकता है कि वो टीचर मेरी बहन हो सकती है, ये भी तो हो सकता है। हम कभी बहन की नज़र से नहीं देखते, हम कभी माँ की नज़र से उनको नहीं देखते। क्यों? क्योंकि हमारी जो सोच है ना उस समय छोटी रहती है। लेकिन फिर जब हम बड़े होते हैं तो हम सोचते हैं अरे यार क्या गलती कर दी है। मैं ये नहीं कहता कि आप सब गलत हैं, हाँ वो उम्र ही साली गलत है, आप नहीं गलत हैं, उम्र ही गलत है, ये जानो आप, ठीक है। तो कोई भी टीचर अगर आपको प्यार से बात कर रहा है, ठीक है, तो ये मत सोचा करो कि वो आपको गलत नज़र से देख रहा है या गलत तरीके से कर रहा है, बड़े भाई की तरह वो आपको ट्रीट कर रहा हो, हो सकता है कि नहीं हो सकता। और मैं तो आपको बताऊं कि पिछली बार से मैंने अपने इंस्टीट्यूट में जितनी भी बच्चियां हैं सबसे राखी बनवाने का प्रोग्राम अनाउंस किया है। पिछली बार अगर आप आप लोग नहीं थे क्या? नहीं थे, नहीं थे आप लोग, यहाँ नहीं थे आप लोग, अभी तो आप लोग इलेवेंथ में हैं। तो bcom की जितनी भी बच्चियां हैं सबने मुझे राखी बांधी, सबने राखी बांधी। तो सीधी सी बात है, I am not, जब क्लास में हूँ तो टीचर हूँ, क्लास के बाहर आपसे कभी मिलूंगा तो आपका भाई बन के मिलूंगा, ठीक है, और मामा भी मिलकर बन मन के <laughs> ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, तो मामा उमा वाली बात बाद में, अभी आगे देखो एडवांस इनकम। तो एडवांस इनकम की बात करेंगे। आ, हाँ, तो जैसे आपको बीस हज़ार मिलना था, आपको मिल गया बेटा पच्चीस हज़ार, आपको मिल गया कितना? पच्चीस हज़ार। यानी आप यहाँ पे कैश एंट्री करेंगे कितना? कैश Account डेबिट कितने से? पच्चीस हज़ार से। कैश Account डेबिट कितने से? पच्चीस हज़ार से। और टू आपका कमीशन कितने से? कमीशन कितने से बेटा? बीस हज़ार से। और फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे? टू एडवांस कमीशन। क्या लिखेंगे बेटा? एडवांस कमीशन कितने से? पांच हजार से। बराबर हो गया कि नहीं खेल? बराबर हो गया खेल। चलिए लास्ट दो पॉइंट और है बस, हो गया। Journal entry related to interest on capital, interest on capital and interest on drawing. अच्छा ये मैंने बता रखा है interest on capital and interest on drawing, कल ही बताया है आपको मैंने जब कैपिटल वाला पोर्शन पढ़ा रहा था।
बता रखा है ना, तो बस और क्या, इसी के साथ आपका journal entry भी यहीं पे क्या होती है, समाप्त होती है। चलिए आप लोग अपने आप को ताली बजाइए, खत्म होती है। ठीक है बेटा, तो journal entry और लेजर हम लोगों ने क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिया। अच्छा, हमारा जो नेक्स्ट रिवीजन रहेगा वो सुन लीजिए आपका कौन सा रहेगा। नेक्स्ट रिवीजन है हमारा journal entry, तो लेजर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट रिवीजन है हमारा, आ रहा है ना? ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट रिवीजन रहेगा वो सब्सिडरी बुक का रहेगा। ठीक है, सब्सिडरी बुक सारा हम कल कंप्लीट करेंगे, आठ की आठों किताब। ठीक है, कैश वाली हो गई, वैसे कैश से ही रिलेटेड आता है। ठीक है, चलो तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलेंगे कल, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, अपनी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जय महादेव। तो, अ, बेटा जी आपकी नेक्स्ट हेडिंग क्या है, journal entry related to the liability. देखो एसेट्स कैपिटल हमारा कंप्लीट हो चुका है, अब बारी लाइबिलिटी की। तो जब आप लाइबिलिटी की बात करते हो बेटा, तो लाइबिलिटी में पहला क्या होगा, जब आपकी लाइबिलिटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। और दूसरा क्या होगा, जब आप लाइबिलिटी को क्या करेंगे, समाप्त करेंगे। एक एग्जाम्पल से चलते हैं। सबसे पहले आपका क्या होगा, increase of liability, increase of liability, ठीक है, इंक्रीज ऑफ लाइबिलिटी। अच्छा, अगर आपको याद हो तो, अ, मैंने आपको बताया था कि लाइबिलिटी, कैपिटल और इनकम तीनों का एक ही रूल होता है। बढ़ेगा तो क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, और घटेगा तो क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल बेटा कि आपने बैंक से लोन लिया, आपने बैंक से क्या लिया, लोन लिया, लोन टेकन फ्रॉम बैंक। तो लोन टेकन फ्रॉम बैंक मान लीजिए दस हजार, तो आपका दस हजार से लाइबिलिटी बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? भविष्य में आप पैसा देंगे कि नहीं देंगे? पैसा देंगे। लेकिन अभी बताइए वर्तमान में आपके पास क्या हुआ है, क्या आया क्या गया? सर आपके पास आपका बैंक बैलेंस दस हजार से बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? भाई बैंक क्या करेगा कि आपके बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट कर देगा, यानी आपका बैंक बैलेंस दस हजार से बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया? और साथ ही साथ आप फ्यूचर में लाइबिलिटी पे करेंगे जिसका नाम क्या है, बैंक लोन, यानी लाइबिलिटी भी तो आपकी दस हजार से बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई बेटा, बताओ जरा जल्दी से। तो अगर बैंक आपके लिए क्या है, अब बताओ, एसेट्स है, बैंक लोन आपके लिए क्या है, लाइबिलिटी। एसेट्स बढ़ती है तो क्या करते हैं, डेबिट, लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्या करते हैं, क्रेडिट। तो हमारी एंट्री यहाँ पे क्या होगी ये बताओ। हमारी एंट्री यहाँ पे होगी बेटा जी आपकी Bank account debit to bank loan. Bank account debit to क्या आपका? बैंक लोन। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये लाइबिलिटी क्रिएशन समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अगर आपको याद हो तो आप कैपिटल को भी क्रेडिट करते थे, कैपिटल को भी क्या करते थे? क्रेडिट करते थे, है ना। चलो आगे देखेंगे एक और पॉइंट। सर एक बात बताओ, मान लो इसी लाइबिलिटी को अब हमने पे कर दिया, हमने क्या किया कि पाँच हजार रुपया हमने पे कर दिया, बैंक को हमने पाँच हजार पे कर दिया, तो इसका मतलब अगर आपने बैंक को पाँच हजार पे कर दिया तो इसका मतलब आपका कैश बैलेंस या बैंक बैलेंस पाँच हजार से कम होगा कि नहीं होगा? जवाब दीजिए, पाँच हजार से कम होगा कि नहीं होगा? सर होगा। अच्छा एक बात बताइए, जो लाइबिलिटी आपकी दस हजार रुपए थी वो क्या होगा? वो बढ़ेगी कि घटेगी? वो लाइबिलिटी क्या हो जाएगी? घट जाएगी ना भाई। जब आपको मिल रहा था तो आपकी लाइबिलिटी बढ़ रही थी, अब जब आप भुगतान कर रहे हैं तो पाँच हजार आपका क्या हो जाएगा? घट जाएगा कि नहीं घट जाएगा? बताओ बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब बताओ बैंक आपके लिए क्या होता है? एसेट्स। लाइबिलिटी, ये लोन जो आप घट रही है ये आपकी क्या है? लाइबिलिटी है। इसको क्या करेंगे? लाइबिलिटी घटती है तो क्या करते हैं सर? डेबिट करते हैं। और कैश मतलब एसेट्स घटती है तो क्या करते हैं इसको? क्रेडिट। तो जरा एंट्री बताओ क्या होगी बेटा? एंट्री होगी आपकी bank loan account debit to bank account. बताओ बेटा समझ में आया कि नहीं आया? बताइए बेटा जी, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो आपको बातें क्या याद रखनी है, आपको वही बात याद रखनी है जो मैं ऑलरेडी आपसे कह चुका हूं, क्या आया क्या गया, और जो आया है वो है क्या। बेटा अगर आप इस परसेप्शन से क्वेश्चन करते हैं तो आप यकीन मानिए 99.9% आपका आंसर सही होगा। 99.9% आपका आंसर क्या होगा? सही होगा। बात समझ में आ गई बेटा जी? चलें आगे हम लोग। तो ये थी लाइबिलिटी, ये थी एंट्री आपकी किसकी? लाइबिलिटी को लेकर। ये थी एंट्री आपकी किसकी? लाइबिलिटी को लेकर। अब अगला पॉइंट है हमारा इनकम और एक्सपेंस को लेकर, यानी अगला हेडिंग डालेंगे journal entry. और journal entry किसका? इनकम का। और journal entry किसका? एक्सपेंस का। एक बात याद रखिए बेटा, इनकम चाहे जो भी हो उसका बैलेंस ऑलवेज क्या करेंगे हम? क्रेडिट करेंगे।
इनकम चाहे जो भी हो उसका बैलेंस ऑलवेज क्या करेंगे? क्रेडिट करेंगे। और एक्सपेंस चाहे जो भी हो उसका बैलेंस क्या करेंगे? ऑलवेज डेबिट करेंगे। जैसे जब आप एक्सपेंस की बात करते हो तो एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा? सैलरी आएगा। एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा? परचेज आएगा। एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा? वेजेस आएगा। एक्सपेंस के नाम पे क्या आएगा? रेंट आएगा। एक्सपेंस के नाम से क्या आएगा? इंटरेस्ट पेड आएगा। क्या आएगा बेटा? इंटरेस्ट पेड आएगा। तो ये सारे के सारे बैलेंस आपके क्या हो जाएंगे? डेबिट हो जाएंगे। और इनके बदले आप क्या करोगे? भुगतान ही तो करोगे। इनके बदले क्या करोगे आप? भुगतान। तो भुगतान किसमें करोगे? या तो कैश के माध्यम से करोगे या तो किसके माध्यम से करोगे? बैंक के माध्यम से। तो कैश के माध्यम से करोगे तो क्या लिखोगे? टू कैश। और अगर बैंक के माध्यम से करोगे तो क्या लिखोगे? To bank. कैश के माध्यम से करोगे तो टू कैश और बैंक के माध्यम से करोगे तो क्या? टू बैंक। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो जितने भी आपके एक्सपेंस हैं सबको आपको डेबिट करना है, बाकी भुगतान तो करना ही करना है ना भाई आपको। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? अच्छा सर, इनकम, इनकम में पैसा मिलेगा कि पैसा जाएगा ये बताओ। इनकम में पैसा मिलेगा आपको ना? तो अगर इनकम में पैसा मिलेगा तो उस पैसे को क्या करेंगे? पैसा मिल रहा है यानी आपका या तो बैंक बैलेंस बढ़ेगा या तो आपका कौन सा बैलेंस बढ़ेगा? कैश बैलेंस बढ़ेगा। तो इसको पर्टिकुलर को क्या करेंगे हम? डेबिट कर देंगे। और जो आपकी इनकम है, जैसे आपकी इनकम हो गई सेल, आपकी इनकम हो गई कमीशन रिसीव, आपकी इनकम हो गई टू इंटरेस्ट रिसीव, यानी जो भी कुछ आपको रिसीव होगा उसको पर्टिकुलर चीज को आप क्या करेंगे बेटा? क्रेडिट करेंगे। बताइए कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? यानी इनकम है, इनकम है तो वो आपका क्या हो जाएगा? क्रेडिट। एक्सपेंस है तो वो आपका क्या हो जाएगा? डेबिट हो जाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो ये बेसिक चीजें हैं, बेसिक पोर्शन है आपके किसका? Journal entry का। ये आपका क्या है? बेसिक पोर्शन ऑफ क्या है? Journal entry है। अब हम कुछ और पॉइंट कंसीडर करते हैं, कुछ और एडिशनल इंफॉर्मेशन उठाते हैं किसकी? Journal entry की। सबसे पहला हेडिंग आप सभी लोग डालेंगे ओपनिंग Journal entry. कई बार इस तरीके से सवाल आप लोगों से पूछता है कि ये ओपनिंग Journal entry नाम की चीज है क्या। ओपनिंग Journal entry, ठीक है। देखो ओपनिंग Journal entry की पहचान क्या है? ओपनिंग Journal entry की पहचान क्या है? वो आपको कहेगा बैलेंस ऑफ एक जनवरी, बैलेंस ऑफ एक जनवरी, कैश पांच हजार, बैंक दस हजार, डेटर बीस हजार, क्रेडिटर पंद्रह हजार, मशीनरी आठ हज़ार, land and building, land and building दस हज़ार। अब आपसे क्वेश्चन कहता है पास journal entry. अब ये जो बैलेंस आपको दिया गया है, ये जो आपको क्या दिया गया है बेटा, बैलेंस दिया गया है, ये बैलेंस कब का है ये बताओ मुझे। ये बैलेंस कब का है? एक जनवरी का। या मैं ये भी तो कह सकता हूं कि सर ये इकतीस दिसंबर का बैलेंस है। बताइए क्या ये मैं कह सकता हूं कि नहीं कह सकता? अरे इकतीस दिसंबर के बाद अगला बैलेंस क्या होता है? एक जनवरी ही तो आता है। अब जब आप ओपनिंग journal entry करेंगे तो कुछ बातें आपको याद रखनी है। क्या सर? जो ओपनिंग journal entry होती है, ध्यान से सुनना, जो आपकी क्या होती है, ओपनिंग journal entry होती है, वो सिर्फ एसेट्स की, लाइबिलिटी की और कैपिटल की ही होती है। यानी opening journal entries are related to the assets, liability and capital. Sir एक बात बताओ, क्या इनकम और एक्सपेंस से रिलेटेड नहीं होगा क्या? इनकम और एक्सपेंस से रिलेटेड नहीं होगा क्या? तो मैं कहूंगा नहीं होगा। अब आपके मन में एक सवाल आएगा, सर क्यों नहीं होगा, काहे नहीं होगा, बताइए। इसलिए क्योंकि इनकम और एक्सपेंस आप ऑलरेडी ट्रायल बैलेंस, आप ऑलरेडी ट्रेडिंग Account या प्रॉफिट एंड लॉस Account में भेज चुके हैं। ऑलरेडी आप ट्रेड, ट्रेडिंग Account और कहां भेज चुके हैं, प्रॉफिट एंड लॉस Account में भेज चुके हैं, बैलेंस पता कर चुके हैं आप। तो फिर ओपनिंग एंट्री कैसे? अरे ओपनिंग एंट्री तो उनकी होती है जो बैलेंस बचा हो ना। भाई सैलरी आपने दी, आपने क्या दिया, सैलरी दिया, दस हजार देना था, दस हजार दे दिया। तो अगली बार क्या वो आपसे कुछ आके मांगेगा क्या? हाँ ये कह सकते हो कि सर सैलरी दस हजार देना था लेकिन सिर्फ आठ हजार दिए हैं, तो दो हजार अभी बचा है कि नहीं बचा है? तो दो हजार अगर बचा है तो वो आपकी क्या क्रिएट कर गया, लाइबिलिटी क्रिएट कर गया कि नहीं कर गया? सर दस हजार देना था, पंद्रह हजार दे दिया, तो पंद्रह हजार यानी अगले का दे दिया ना, तो अगले का दे दिया यानी वो आपकी क्या बन गई, एसेट्स बन गई कि नहीं बन गई? तो जो आप ओपनिंग journal entry करते हैं बाबू, वो सिर्फ किसकी करते हैं, इनकम एक्सपेंस और इनकम को छोड़कर बाकी किसकी करते हैं, एसेट्स, लाइबिलिटी और कैपिटल की करते हैं। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अगर आपको याद हो तो मैंने जब आपको ट्रांजैक्शन बता रहा था, जब मैं आपको क्या बता रहा था, ट्रांजैक्शन बता रहा था, तो मैंने आपको बताया था कि ट्रांजैक्शन आपके पांच तरीके के होते हैं। कितने तरीके के होते हैं? पांच तरीके के होते हैं ना। बताया था कि नहीं बताया था? देखो ये लिखा है ना, capital, liability, income, expense, assets. तो ओपनिंग journal entry किससे रिलेटेड होता है? सिर्फ तीन ट्रांजैक्शन से रिलेटेड होता है। और वो तीन ट्रांजैक्शन क्या है बेटा? या तो वो आपकी एसेट्स होगा, या तो लाइबिलिटी होगा, या तो फिर क्या होगा, कैपिटल होगा। और ओपनिंग एंट्री करने का सबसे शॉर्टकट तरीका बताता हूं, ध्यान से सुनना।
लाइबिलिटी और कैपिटल का बैलेंस ऑलवेज क्या होता है? क्रेडिट। तो इसको किस तरफ लिखेंगे? क्रेडिट की तरफ। और एसेट्स का बैलेंस ऑलवेज क्या लिखेंगे हम? डेबिट। यानी जो कुछ एसेट्स है उसे आप डेबिट लिखिए, जो कुछ कैपिटल है या लाइबिलिटी है उसे आप किधर लिखिए? क्रेडिट लिखिए। ठीक है, जैसे यहां पे लिखा है कैश, तो कैश आपके लिए क्या है? एसेट्स है, तो इसका बैलेंस हम कैसे लिखेंगे? कैश अकाउंट डेबिट कितने से? पांच हजार से। फिर क्या लिखा है बेटा? बैंक, कितना है आपका? बैंक अकाउंट डेबिट कितने से? दस हजार से। फिर क्या लिखा है? डेटर, तो डेटर कितने से आपका? डेटर अकाउंट डेबिट कितने से आपका? बीस हजार से। फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या है? क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब क्या होता है? लाइबिलिटी ना। इसको किस में लिखेंगे, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? इसको लिखेंगे क्रेडिट साइड। लेकिन उससे पहले जरा देखो मशीन भी दिया है, पहले मशीन लिख दो। तो मशीन अकाउंट डेबिट कितने से? आठ हजार से। कितने से आपका? आठ हजार से। अब देखिए फिर आगे क्या लिखा है? लैंड एंड बिल्डिंग, तो land and building account debit कितने से? दस हजार से। और फिर उसके बाद टू क्या? क्रेडिटर, कितने से बेटा? पंद्रह हजार से। देखो समझ में आया कि नहीं आया? अब आप कहोगे कि सर एक बात बताओ, आप ऑलवेज कहते थे डेबिट बराबर क्रेडिट, लेकिन यहां तो डेबिट का बैलेंस ज्यादा दिख रहा है मुझे और क्रेडिट का बैलेंस क्या हो रहा है? सिर्फ पंद्रह हजार दिख रहा है। भाई डेबिट का बैलेंस कितना आ रहा है? पाँच दस पंद्रह, पंद्रह दस पंद्रह बीस, कितना हो गया? पंद्रह बीस पैंतीस ना, पंद्रह बीस पैंतीस, पैंतीस दस, पैंतीस दस पैंतालीस, पैंतालीस आठ, पैंतालीस में पाँच जोड़ेंगे तो पचास हो जाएगा, तिरपन। कितना हो गया? तिरपन। देखो डेबिट साइड में कितना आ रहा है? तिरपन, लेकिन इधर तो पंद्रह हजार आ रहा है सर। अरे बेटा याद करो, क्या कैपिटल का एक फॉर्मूला बताया था मैंने, कैपिटल बराबर एसेट्स माइनस क्या? लाइबिलिटी। यानी अगर तिरपन हजार में से अगर मैंने पंद्रह हजार घटा दिया तो क्या मेरा कैपिटल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो सर क्या हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं? मैंने कहा बिल्कुल लिख सकते हैं, क्या दिक्कत है। तो जरा तिरपन हजार माइनस पंद्रह हजार घटाओ, कितना आएगा जल्दी से बताओ। तिरपन हजार माइनस पंद्रह हजार, तो दस हजार घटा तो बचा तिरालीस हजार, तिरालीस हजार में से पांच हजार और घटा दो, तिरालीस हजार माइनस पांच हजार, बैलेंस आएगा आपका अड़तीस हजार। तो इधर भी तिरपन हजार हो गया, उधर भी क्या हो गया? तिरपन हजार हो गया। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बैलेंस क्लियर हो गया। तो ओपनिंग journal entry समझ में आ गई बेटा, कोई समस्या तो नहीं है? चलिए फिर अब ओपनिंग journal entry के बाद हमारा जो अगला पॉइंट है वो है आपका डिस्काउंट। ठीक है, हेडिंग डालिए जरा सभी लोग, पहले इसको नोट करिए और नोट करने के बाद अगला हेडिंग डालिए सभी लोग, डिस्काउंट।
तो अब जब आप डिस्काउंट की बात करते हो बेटा, तो डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? छूट। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है? छूट। अब देखो एक चीज जानो, अगर बिजनेस के पॉइंट पे बात करोगे आप, ध्यान से सुनना, अगर आप किसके बात पे करोगे? बिजनेस के पॉइंट पे, तो अगर बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव हो रहा है, बिजनेस को डिस्काउंट क्या हो रहा है बेटा? रिसीव हो रहा है, तो ये बिजनेस के लिए क्या होगा? प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? बताओ। अगर बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव हो रहा है तो प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? प्रॉफिट होगा। और सर एक बात बताओ, मान लो बिजनेस डिस्काउंट अलाउ कर रहा है, डिस्काउंट क्या कर रहा है? अलाउ कर रहा है, तो वो बिजनेस के लिए क्या होगा? लॉस होगा। बात समझ में आ गई। अब सवाल ये उठता है कि सर एक बात बताइए, बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव कब होता है? तो बिजनेस को डिस्काउंट दो कंडीशन में रिसीव होता है। पहला कंडीशन कि जब बिजनेस कोई भी एसेट्स को या गुड्स को क्या करता है? परचेज करता है, मतलब एट द टाइम ऑफ क्या? Purchase. At the time of क्या बेटा? परचेज। और दूसरा at the time of payment, at the time of क्या? पेमेंट। तो बिजनेस को डिस्काउंट कब रिसीव होता है? At the time of purchase और at the time of payment. बात समझ में आ गई बेटा। फिर डिस्काउंट अलाउ कब होता है? बिजनेस डिस्काउंट अलाउ कब करता है? बिजनेस डिस्काउंट दो कंडीशन में अलाउ करता है, at the time of sale या फिर at the time of amount receive. Amount receive. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया बेटा? इतना बताओ जल्दी से। अब डिस्काउंट रिसीव बिजनेस के लिए प्रॉफिट है तो इसका बैलेंस क्या होगा? क्रेडिट। डिस्काउंट अलाउ है, लॉस है, तो इसका बैलेंस क्या होगा? डेबिट। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? चलें बेटा आगे, आगे चलें। तो अब देखो डिस्काउंट से रिलेटेड एंट्री देखते हैं, एक बार अलाउ वाला भी देखते हैं और एक बार कब देखते हैं, रिसीव वाला भी देखते हैं। ठीक है, तो इधर हमने लिख दिया क्या? डिस्काउंट अलाउ। अब इधर हमने क्या लिख दिया? Discount receive. डिस्काउंट अलाउ और डिस्काउंट रिसीव कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, कब रिसीव होता है और कब अलाउ होता है? ठीक है, पहला point, good sold of rupees twenty thousand at नौ हजार नौ सौ नब्बे रुपया। कभी कभी ऐसा बार्गेनिंग होता है कि नहीं होता? या उन्नीस हज़ार, नहीं नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया। कल मैं बताऊँ एक बात, कल मैं सामान लेने गया आपके चौक में ही, एक हमारे अच्छे मित्र हैं, मुकेश नाम है उनका। तो बिल आया था आपका चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। बिल कितना आया था? चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। मैं लिख दे रहा हूँ चार हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। तो मैंने कहा मुकेश भैया बताओ कितना देना है? तो उन्होंने कुछ जोड़ा जोड़ा जोड़ा, उन्होंने कहा भैया सैंतालीस सौ रुपया दे दीजिए। तो इसका मतलब नब्बे रुपये का उन्होंने मुझे क्या दे दिया बेटा? डिस्काउंट। हमारे लिए एज अ परचेजर नब्बे रुपया क्या है? प्रॉफिट है। एज अ सेलर उनके लिए नब्बे रुपया क्या है? लॉस है। बात समझ में आ गई? इस कॉन्सेप्ट पे आपको चलना है कि आपको रिसीव हो रहा है या आपको अलाउ हो रहा है, ये आपको देखना है। यहाँ पे आप सामान बेच रहे हैं, कितने का सामान बेच रहे हैं? बीस हजार का, लेकिन पैसा कितना मिल गया? उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे, यानी दस रुपया नहीं मिला, डिस्काउंट हो गया ना। तो एंट्री क्या होगी देखिए जरा, आपको पैसा कितना मिला? कैश Account डेबिट उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे रुपया। अच्छा, डिस्काउंट अलाउ किया है आपने, तो डिस्काउंट अलाउ जब हम करते हैं तो वो हमारे लिए क्या होता है? लॉस। और लॉस का बैलेंस क्या होता है? डेबिट। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? डिस्काउंट। यानी अगर डिस्काउंट डेबिट है तो इसका मतलब ये क्या है? लॉस है। और फिर उसके बाद टू क्या आपका सेल, कितने से? बीस हजार से। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा कि सर एक बात बताइए, दिमाग में ये आएगा कि सर एक बात बताइए, हम डायरेक्ट एंट्री उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे से, उन्नीस हजार नौ सौ नब्बे से क्यों नहीं किए, बीस हजार से ही क्यों किए? अरे भैया आपके पास गुड्स कितने का जा रहा है? बीस हजार का जा रहा है ना। फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल क्या कहता था? सब कुछ रिकॉर्ड करना है। दस रुपए का डिस्काउंट दिया है या दस रुपए का डिस्काउंट मिला है, उसको भी आपको क्या करना पड़ेगा? रिकॉर्ड करना पड़ेगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? एक और क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा। एक डेटर है, एक क्या है बेटा? डेटर है, ठीक है, दस हजार का डेटर है। इसने क्या किया कि नौ हजार पांच सौ रुपया paid in full settlement, paid in full settlement. ये शब्द ध्यान से सुनिएगा। फुल सेटलमेंट का मतलब क्या होता है कि इसके बाद ना तो लेना है ना तो देना है।
फुल सेटलमेंट। मैं आपको बताऊं, एक बार मेरे घर पे काम चल रहा था, तो जो, अ, प्लम्बर थे उन्होंने कहा कि भैया, क्योंकि पुराना गेट हटवा के हमें नया गेट लगवाना था। मैंने कहा ठीक है, अ, पुराना गेट क्या करेंगे, बेच देंगे। तो प्लम्बर ने कहा कि भैया हमको ये गेट दे दीजिए और बाकी पैसा हम एडजस्ट कर लेंगे। मैंने कहा ठीक है, कितने में लेंगे आप ये गेट? तो उन्होंने कहा भैया पचपन सौ रुपया हम आपको दे देंगे। हमने कहा ठीक है। तो पचपन सौ रुपया हमने में हमने क्या किया कि उनको बेच दिया, ठीक है। अब एक महीना हो गया, दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, उन्होंने पैसे नहीं दिया, सांसें ना ले। मैं कहूँ भैया पैसवा दो, तो कहें भैया अम्मा बीमार है, मेहरारू बीमार है, लड़का बीमार है, मतलब दुनिया भर की कहानी। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। एक महीना, दो महीना, तीन महीना करते करते नौ दस, हमको लगता है एक एक साल बीत गया। एक दिन इत्तेफाक से वो टकरा गए हमसे। मैंने कहा कहो कितना देवे का है पैसा, देबा ओबा कि ना देबा? कहे भैया हमरे लगे खाली पाँच हजार पड़ा है। हम कहे लावा दिया, लावा दिया, तुरंत दिया। अब उसके बाद कितने, कितना देना था उनको, कितना मैंने लिया। उसके बाद मैंने कहा कि भैया करे बाद न तो से हम तो का हम जानी थे, न तू हमका जाना था। यानी ये क्या हो गया, फुल सेटलमेंट हो गया। पाँच सौ लेना था मुझसे, लेकिन मैंने क्या कहा कि अब नहीं लूंगा, जाओ, छोड़ दिया, यानी डिस्काउंट दे दिया कि नहीं दे दिया। तो आप डिस्काउंट अलाउ किस कंडीशन में करते हैं? दो कंडीशन में ना, सेल और अमाउंट रिसीव। सेल और क्या, अमाउंट रिसीव। देखो दस हजार का था, मिलना कितना था दस हजार, लेकिन कितना उसने दिया सिर्फ नौ हजार पांच सौ, वो भी फुल सेटलमेंट। तो आप एंट्री क्या करोगे, कैश कितने से, नौ हजार पांच सौ से, डिस्काउंट कितने से, डिस्काउंट Account डेबिट कितने से, पांच सौ से, और फिर यहां पे टू क्या, डेटर कितने से आपका, दस हजार से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया बेटा जी? आगे चलें तो ये तो हो गया डिस्काउंट अलाउ की कहानी, डिस्काउंट अलाउ की journal entry. अब बारी है डिस्काउंट रिसीव की, मतलब अब हमें रिसीव होगा, हमें यानी किसको, बिजनेस को। और बिजनेस को डिस्काउंट कब रिसीव होता है भाई? दो कंडीशन में, जब हम सामान परचेज करते हैं या जब हम पेमेंट करते हैं। तो हमने क्या किया कि परचेज कर लिया, purchase goods of rupees ten thousand at ten percent discount. बेटा दस हजार का सामान दस परसेंट डिस्काउंट पे हमने खरीदा।
दस हज़ार का सामान हमने क्या किया, दस परसेंट डिस्काउंट पे खरीदा। तो हमने सामान कितने का खरीदा ये बताओ सबसे पहले। भाई दस हज़ार का था, दस परसेंट डिस्काउंट यानी दस हज़ार माइनस दस परसेंट डिस्काउंट कितना हो जाएगा, एक हज़ार ना। तो हमको कितना रुपया भुगतान करना पड़ेगा, लेकिन हमको सामान मिला कितने का, तो यानी हम एंट्री क्या करेंगे, परचेज Account डेबिट कितने से, दस हज़ार से। हमने कैश कितना दिया, नौ हज़ार, तो हमें डिस्काउंट भी कितना मिल गया, डिस्काउंट भी हमें कितना मिल गया, एक हज़ार। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो यानी जब आपका डिस्काउंट डेबिट होता है तो वो आपके लिए लॉस होता है, और डिस्काउंट अगर क्रेडिट हो रहा है तो वो आपके लिए क्या होगा, प्रॉफिट होगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? इसमें कोई दिक्कत तो नहीं, समस्या तो नहीं? चलो आगे देखते हैं। अब इस डिस्काउंट से रिलेटेड तो एंट्री हमने सीख ली, अब इस डिस्काउंट के टाइप को भी हमें सीखना पड़ेगा। इस डिस्काउंट के किसको सीखना पड़ेगा, टाइप को भी हमें सीखना पड़ेगा। और जब आप डिस्काउंट के टाइप की बात करते हो तो डिस्काउंट के दो टाइप होते हैं। एक होता है आपका ट्रेडिंग डिस्काउंट या एक होता है आपका ट्रेड डिस्काउंट। क्या होता है बेटा, ट्रेड डिस्काउंट। और दूसरा होता है आपका कैश डिस्काउंट। क्या होता है बेटा, कैश डिस्काउंट। ठीक है, ध्यान से सुनना। जो ट्रेड डिस्काउंट होता है उसकी हमें journal entry नहीं करनी होती है। जो ट्रेड डिस्काउंट होता है उसकी हमें journal entry करने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन जो कैश डिस्काउंट होता है इसकी हमें journal entry करनी होती है। ध्यान से सुनिएगा, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है वो बिफोर द सेल दिया जाता है। कब दिया जाता है? बिफोर द सेल दिया जाता है। और जो कैश डिस्काउंट होता है वो आपका कब दिया जाता है? आफ्टर द कब दिया जाता है आपका? आफ्टर द सेल दिया जाता है। क्लियर हो गया बेटा? अच्छा, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है इसका ऑब्जेक्टिव होता है इंक्रीज, इंक्रीजिंग द सेल। इसका जो ऑब्जेक्टिव होता है वो क्या होता है आपका? इंक्रीजिंग द सेल. ठीक है बेटा। और जो कैश डिस्काउंट होता है इसका ऑब्जेक्टिव होता है रिसीविंग कैश क्विकली।
Receiving cash quickly, यानी जल्द से जल्द हमको पैसा क्या हो जाए, मिल जाए। जल्द से जल्द हमको पैसा क्या हो जाए, मिल जाए। एक चीज और जानना, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है वो कैश प्लस क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ होता है। चाहे आप सामान कैश में खरीदो चाहे आप क्रेडिट में खरीदो, ट्रेड डिस्काउंट है तो देना पड़ेगा। और अगर कैश डिस्काउंट की बात करोगे, अगर आप किसकी बात करोगे, कैश डिस्काउंट की बात करोगे, तो कैश डिस्काउंट सिर्फ किस ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ है, कैश ट्रांजैक्शन के लिए अलाउ है। कई बार इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि, अ, give the difference between the trade discount and the cash discount. लिख लेंगे कि नहीं लिख लेंगे, हो जाएगा। ये तो अरे भैया इतना मतलब, अरे तो कम से कम देखे होते यार सिस्टम पे। चलो बेटा आगे चलें। <clears throat> तो ये हो गया आपका क्या, ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का डिफरेंस। आगे देखेंगे, चलो बेटा आगे देखेंगे। तो ये आपका ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का डिफरेंस था। अब बारी है आपके नेक्स्ट पॉइंट की, जिसे हम कहते हैं कंपाउंड एंट्री। क्या कहते हैं बेटा, कंपाउंड एंट्री। सर ये कंपाउंड journal entry क्या होता है, इसको एक, इसका एक और नाम है मिक्स journal entry. क्या नाम है बेटा, मिक्स journal entry. होता क्या है कि जब सेम डेट पर, क्या बोला मैंने, सेम डेट पर same nature of transaction, same nature of transaction deal किए जाएँ तो उनको अलग-अलग एंट्री ना करके एक में लिख दिया जाता है। जैसे रेंट, सैलरी, वेजेस। बताओ ये इनका नेचर क्या है? एक्सपेंस ही तो है। इनका नेचर क्या है आपका? एक्सपेंस है। मैंने यहाँ पे लिख दिया कमीशन रिसीव, क्या लिख दिया बेटा? कमीशन रिसीव, रेंट रिसीव, क्या लिख दिया? रेंट रिसीव लिख दिया, ठीक है, इंटरेस्ट रिसीव लिख दिया। तो इनका भी नेचर क्या है? सेम ही तो है। एक आपका एक्सपेंस है, दूसरा आपका क्या है? इनकम है। तो आपको क्या करना है, देखो अभी तक आप अगर रेंट की एंट्री करते थे तो आप एंट्री करते थे rent account debit to cash account. Salary की अगर आप एंट्री करते थे तो salary account debit to cash account. Wages की एंट्री करनी रहती थी तो wages account debit to cash account. भैया इतना तामझाम करने की जरूरत नहीं है, आप सीधा एक एंट्री कंपाउंड वाली करो। क्या? Rent account debit, salary account debit, wages account debit, wages account क्या डेबिट, और फिर टू क्या आपका कैश, यानी सब बैलेंस जोड़कर यहाँ पे आप क्या कर दीजिए, लिख दीजिए। सब बैलेंस जोड़कर यहाँ पे क्या कर दीजिए आप, लिख दीजिए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बात समझ में आ गई? अच्छा सर इसकी एंट्री क्या होगी, जो कमीशन रिसीव, रेंट रिसीव या इंटरेस्ट रिसीव? अरे तो पैसा ही तो रिसीव होगा, तो कैश अकाउंट डेबिट टू क्या कमीशन, टू क्या आपका कमीशन, टू क्या रेंट रिसीव, टू क्या इंटरेस्ट रिसीव। बताओ कंपाउंड एंट्री क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? यानी कंपाउंड एंट्री का मतलब है कि जहां पे सेम डेट, कंडीशन क्या है बेटा, दो कंडीशन चेक करना, क्या सेम डेट और जो नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन वो होने चाहिए वो क्या होने चाहिए बेटा, सेम नेचर के होने चाहिए, तो आप लिख सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि आप इनकम और एक्सपेंस दोनों को मिक्स करके लेके चलो, तब नहीं मन, तब नहीं सही होगा। क्लियर हो गया बेटा जी? चलिए फिर तो कंपाउंड एंट्री के बाद आपका अगला पोर्शन क्या है जो आपकी किताब का है, recording of the bank transaction. अगली जर्नल, अगला हेडिंग क्या है आपका, रिकॉर्डिंग ऑफ बैंक ट्रांजैक्शन, ध्यान देंगे, या journal entry of bank, journal entry related to bank transaction, related to क्या, बैंक ट्रांजैक्शन। ठीक है बेटा, journal entry related to क्या आपका बैंक ट्रांजैक्शन। पॉइंट क्लियर हो गया। तो अब इसमें सर क्या क्या एंट्री होगी, आइए देखते हैं। सबसे पहली आपकी जो, जो पोर्शन रहता है वो रहता है आपका क्या, कैश डिपॉजिट इनटू बैंक, दूसरा होगा आपका कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक, फिर चेक रिसीव फ्रॉम डेटर। ये चार चार लाइन छोड़कर लिखिएगा, ठीक है। Cheque receive from debtor, deposit same date, deposit same date, ठीक है। Cheque receive from debtor, deposit क्या आपका सेम डेट, ठीक। अभी फिर मैं इस स्लाइड पे लौटूंगा, अभी आगे देखेंगे। Cheque receive from debtor, cheque receive from debtor, deposit after deposit another date, ठीक है, डिपॉजिट अनदर डेट। ध्यान दीजिए, पहले इतना सीख लेते हैं फिर आगे सीखेंगे। तो पहला पॉइंट क्या है बेटा, कैश डिपॉजिट इनटू बैंक, ठीक है। तो कैश डिपॉजिट इनटू बैंक यानी बैंक का ही, आपके बिजनेस का ही तो ये ट्रांजैक्शन है। तो कैश डिपॉजिट इनटू बैंक का मतलब क्या है कि आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ये आपके लिए क्या है, एसेट्स है, तो इसको क्या करेंगे, क्रेडिट की डेबिट, इसको क्या करेंगे सर, क्रेडिट करेंगे। बैंक आपके लिए एसेट्स है, बढ़ रही है तो क्या करेंगे, इसको डेबिट करेंगे। तो यानी यहाँ पे हमारी जो एंट्री बनेगी वो एंट्री क्या बनेगी आपकी, देखिए जरा, bank account debit to cash account, bank account debit to क्या आपका, कैश Account. यानी जब आपका कैश डिपॉजिट किया जाएगा कहाँ पे, बैंक में। उसके बाद कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक। तो कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक का मतलब क्या है कि भाई सीधी सी बात है, आप अब आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा। ये आपके लिए एसेट्स है, क्या करेंगे इसको, डेबिट करेंगे। ये आपकी क्या है, ये भी एसेट्स है, घट रही है तो क्या करेंगे, इसको क्रेडिट करेंगे। तो यानी यहाँ पे हमारी जो एंट्री बनेगी वो क्या बनेगी आपकी, cash account डेबिट टू क्या आपका? Bank. Cash account debit to क्या बेटा आपका? बैंक। अच्छा एक चीज और सुनिए बेटा, जहां पे कैश और बैंक दोनों एक साथ आते हैं उस एंट्री को हम लोग कहते हैं काउंट्रा एंट्री। उस एंट्री को हम लोग क्या कहते हैं आपका? काउंट्रा एंट्री। किसी ने पूछा कि भैया काउंट्रा एंट्री क्या होता है, तो आप सीधा कहना कि सर जहां पे कैश और बैंक दोनों एक साथ आ जाएं। तो जरा देखिए पहले और दूसरी एंट्री में कैश और बैंक दोनों, दोनों एक साथ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं? दोनों एक साथ आ रहे हैं ना बेटा। चलें आगे, अब हम नोट करो जरा जल्दी से। चलिए बेटा आगे देखेंगे। तो अब अगला पॉइंट क्या है आपका? Cheque receive from debtor and deposit same date. ध्यान दीजिएगा, चेक रिसीव हुआ है किससे? डेटर से। तो डेटर आपकी क्या थी? एसेट्स थी ना। अब वो डेटर नाम की एसेट्स आपकी क्या हो जाएगी? बढ़ेगी कि घटेगी? सर घट जाएगी। और आपने सेम डेट पे बैंक में जमा कर दिया तो आपका बैंक बैलेंस बढ़ेगा कि घटेगा? सर बढ़ जाएगा। तो डेटर एसेट से घटेगी तो क्या करेंगे? क्रेडिट। बैंक एसेट से बढ़ेगी तो क्या करेंगे? तो एंट्री क्या हो जाएगी आपकी? हाँ, bank account debit to debtor account. Bank account debit to क्या आपका? Debtor account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया बेटा? चलिए आगे देखेंगे। तो देखो आ, ये तो हो गया आपका जब आप सेम डेट पे जमा कर रहे हो। सर क्या हो अगर हम किसी अनदर डेट को जमा करें? तो अगर आप अनदर डेट को जमा करेंगे तो आपको दो एंट्री करनी पड़ेगी। एक एंट्री आपको करनी पड़ेगी जब आपको चेक रिसीव होगा, व्हेन चेक रिसीव, और दूसरी एंट्री कब करेंगे? व्हेन, व्हेन चेक डिपॉजिट। ठीक है, तो आपको दो अलग-अलग एंट्री करनी पड़ेगी। रिसीविंग की डेट पे एंट्री करनी पड़ेगी और जब आप बैंक में क्या करेंगे, जमा करेंगे। अब दो दिन बाद जमा करो, तीन दिन बाद जमा करो, दस दिन बाद जमा करो, जब जमा करोगे तो करना पड़ेगा। ठीक है बेटा, तो क्या एंट्री करेंगे? पहली एंट्री जब आपको चेक रिसीव होगा तो भाई सीधी सी एंट्री वही, डेटर, डेटर क्या हो जाएगा हमारा, घट जाएगा ना। डेटर क्या हो जाएगा हमारा, घट जाएगा। अब यहाँ पे हमारा बैंक बैलेंस तो बढ़ नहीं रहा है, ना ही कैश बैलेंस बढ़ रहा है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे चेक इन हैंड, क्या लिखेंगे बेटा? Cheque in hand account debit to debtor account. Cheque in hand account debit to क्या आपका? Debtor account. क्लियर हो गया बेटा? अब फिर उसके बाद जब आप उस चेक को बैंक में जमा करोगे तो फिर अब आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो आप क्या एंट्री करोगे यहाँ पे अब? Bank account debit to cheque in hand. क्या लिखोगे बेटा? Cheque in hand. अब जरा ध्यान से देखना, ये चेक इन हैंड, ये डेबिट, ये cheque in hand debit credit cut गया कि नहीं कट गया? आपकी आखिरी में फाइनल एंट्री क्या बनकर आई है ये बताओ? आपकी फाइनल एंट्री क्या बनकर आई है? आपकी फाइनल एंट्री यही तो बनकर आई है, बैंक अकाउंट डेबिट टू क्या? डेटर। यही तो फाइनल एंट्री बनकर आई है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो जब आप चेक रिसीव करेंगे, चार दिन बाद जमा करोगे, तो जब चार दिन बाद जमा करोगे तो ये एंट्री करोगे, और जब चेक रिसीव करोगे तो फिर ये एंट्री करोगे। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? चलें आगे। अब देखिए, ये तो हो गया आपको receiving of cheque. Sir cheque आप इशू भी तो करते हो, चेक इशू भी तो होता है कि नहीं होता है? लिखो जरा, cheque issue to creditor, cheque issue to क्या? क्रेडिटर। तो अगर आपने क्रेडिटर को चेक इशू किया है तो इसका मतलब जरा बताओ मुझे, आपका क्रेडिटर, क्रेडिटर यानी आपकी लाइबिलिटी ना, क्रेडिटर यानी आपकी क्या बेटा? लाइबिलिटी। और लाइबिलिटी आपकी बढ़ेगी कि घटेगी? आपकी चेक क्रेडिटर नाम की लाइबिलिटी क्या हो जाएगी? घट जाएगी। और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा? घट जाएगा। तो क्रेडिटर यानी लाइबिलिटी घटती है तो क्या करते हैं? डेबिट। बैंक बैलेंस घटता है तो क्या करते हैं? क्रेडिट। तो एंट्री क्या होगी बेटा हमारी यहाँ पे? Creditor account debit to bank account. Creditor account debit to क्या आपका? Bank account. बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई समस्या तो नहीं? अच्छा सर एक बात बताओ, कभी-कभी ऐसा होता हो सकता है क्या कि मान लीजिए हमने चेक कस्टमर से मिला हो और वो चेक का डिसऑनर हो जाए, क्या कभी ऐसा हो सकता है क्या? अरे हंड्रेड एंड टेन परसेंट हो सकता है। जो कस्टमर से चेक मिला है वो भी डिसऑनर हो सकता है, जो चेक आपने दिया है वो भी डिसऑनर हो सकता है। सर क्या उसकी अलग से एंट्री करनी पड़ेगी? यू आर द अकाउंटेंट बेटा, An account is the language of business. You are the accountant and account is the language of the business. सब करना पड़ेगा, सब करना पड़ेगा। यानी ये जो डेटर से आपको चेक मिला था, ये जो डेटर से आपको क्या मिला था, चेक मिला था, वो चेक क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। अब कुछ बच्चों को दिमाग में आ रहा होगा कि सर गलती कर दी है commerce लेकर। कितने लोगों के दिमाग में आ रहा है ये? बेटा एक बात बताओ, एक बात बताओ, एक महीने का चैप्टर अगर आप एक लेक्चर में पढ़ोगे कठिन तो लगेगा ही ना। चलिए चेक देखो, customer cheque, customer cheque dishonour, customer cheque क्या बेटा, डिसऑनर, और creditor cheque dishonour, creditor cheque आपका क्या, डिसऑनर। तो अगर कस्टमर चेक डिसऑनर है तो यानी आपने जब कस्टमर का नाम देखो, जब आप डेटर से चेक मिल रहा था, डेटर यानी कस्टमर, ध्यान से सुनो, डेटर यानी क्या आपका कस्टमर। अब ये आपने एंट्री क्या की थी, bank account debit to debtor ना, आपने यही तो एंट्री की थी, इसी का उल्टा कर दीजिए, इसी का क्या कर दीजिए आप, उल्टा कर दीजिए। यानी आप यहाँ पे लिखेंगे, अब डेटर फिर से क्रिएट हो जाएगा, तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, debtor account debit to dishonour of cheque, dishonour of cheque, bank मत लिख दीजिएगा, ठीक है, dishonour of the cheque. Clear हो गया बेटा। और यहां पर जो आप एंट्री कर रहे थे cheque account creditor account debit to bank, तो अब यहां पे क्या लिखेंगे, dishonour of cheque account debit to क्या बेटा, क्रेडिटर, तो क्या आपका क्रेडिटर, यानी फिर से हमारी लायबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एक में हमारी एसेट्स फिर से क्रिएट हो जा रही है और दूसरे में हमारी लायबिलिटी फिर से क्या हो जा रही है, क्रिएट हो जा रही है। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया? आ गया। हाँ तो कहना ही पड़ेगा भैया, नहीं कहोगे तो काम कैसे चलेगा। चलो अब आखिरी टॉपिक की तरफ हम लोग चलते हैं, और आखिरी टॉपिक है आपका स्पेशल journal entry. लेकिन स्पेशल journal entry की अगर हम बात करें तो स्पेशल journal entry आपकी लगभग है छह ठो, खाली, ज़्यादा नहीं है, ठीक है। चलें आगे बेटा, तो अगला हेडिंग डालेंगे सभी लोग स्पेशल journal entry.
तो स्पेशल journal entry में सबसे पहला पॉइंट आता है आपका बैड डेप्ट। लिखिए बेटा, हेडिंग डालेंगे journal entry स्पेशल डालकर, journal entry related to bad डेप्ट and bad डेप्ट रिकवरी, बैड डेप्ट रिकवरी। ध्यान से सुनना बेटा, journal entry related to the bad डेप्ट and bad डेप्ट रिकवरी। ध्यान से सुनना भाई, बैड डेप्ट का मतलब क्या होता है कि अब हमको पैसा नहीं मिलेगा, और बैड डेप्ट रिकवरी का मतलब है क्या कि जो पैसा हमारा डूब गया था वो पैसा हमको मिल जाए, जो पैसा हमारा डूब गया था वो पैसा हमें क्या हो जाए, मिल जाए। जैसे एक डेटर है जिसका नाम है मान लीजिए अरसलान, एक हजार रुपया उसको देना था, अब वो क्या हो गया, दिवालिया हो गया। क्या हो गया बेटा, दिवालिया हो गया। उसने कहा सर हम दिवालिया हो गए हैं, हम बर्बाद हो गए हैं, लेकिन हम वादा करते हैं आपको हम पचास पैसा देंगे एक रुपए के बदले। पचास पैसा देंगे लेकिन किसके बदले, एक रुपए के बदले। अब एक बात बताओ, मिलना कितना था, एक हजार, लेकिन अब एक रुपए के बदले पचास पैसा मिलेगा, यानी एक हजार गुणे पचास पैसा यानी कितना, पाँच सौ ही तो मिलेगा। क्या पाँच सौ मिलेगा क्या बाकी? नहीं सर, यानी पाँच सौ आपका कैश होगा और पाँच सौ आपका क्या हो जाएगा, बैड डेप्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, बैड डेप्ट हो जाएगा। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो सर यहाँ पे एंट्री क्या होगी, यहाँ पे एंट्री होगी बेटा बैंक अकाउंट डेबिट कितने से, पाँच सौ, और बैड डेप्ट यानी आपके लिए लॉस है तो बैड डेप्ट अकाउंट डेबिट कितने से, पाँच सौ से, और फिर आपका टू डेटर कितने से बेटा, एक हजार से। बताओ समझ में आया कि नहीं आया, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब ये तो हो गई आपकी बैड डेप्ट वाली एंट्री। अब सोचो कुछ दिन के बाद इसके पास पैसा आ गया, इसने कहा सर दो सौ पचास रुपया मैं आपको और दे दे रहा हूं। मैंने कहा लाओ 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 <laughs> लाओ, क्या दिक्कत है, लाओ। यानी बैड डेप्ट क्या हो गई, रिकवरी हो गई। तो यानी आपका कैश बैलेंस क्या एंट्री करेंगे, कैश अकाउंट डेबिट कितने से, दो सौ पचास, और यहां पे क्या लिखेंगे बेटा, बैड डेप्ट रिकवरी। बैड डेप्ट क्या, रिकवरी कितने से, दो सौ पचास से। कितने से आपका, दो सौ पचास से। मतलब जितना आपको बैड डेप्ट रिकवरी होगा सिर्फ उतना रुपया ही आपको क्या करना है बेटा, लिखना है। बताओ बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? ठीक है, अब ये मत कहना कि सर जितना बचा है उतना लिखेंगे, नहीं नहीं, जितना रिकवर हो चुका है। क्लियर हो गया बेटा? तो ये थी आपकी entry, uh, related to the bad डेप्ट एंड बैड डेप्ट रिकवरी। अब अगली एंट्री देखते हैं सर।
चलिए अगली एंट्री देखते हैं बेटा, नोट करिए जल्दी से, एक मिनट नोट करिए। चलो अगला देखेंगे बेटा, अगला हेडिंग डालेंगे, journal entry related, journal entry related outstanding expense and prepaid expense. Outstanding expense and क्या आपका प्रीपेड एक्सपेंस। अच्छा एक बात बताइए, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस आपके लिए क्या है बेटा? लाइबिलिटी है ना भाई, फ्यूचर में देना रहेगा। और प्रीपेड एक्सपेंस आपके लिए क्या है? एसेट्स है, क्योंकि फ्यूचर में आप इसका इस्तेमाल करेंगे। तो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस यानी आउटस्टैंडिंग लाइबिलिटी, ये इसका बैलेंस क्या करेंगे हम? क्रेडिट। और प्रीपेड एक्सपेंस होगा तो इसका बैलेंस हम क्या करेंगे बेटा? डेबिट करेंगे। एग्जाम्पल से समझें, देखो जैसे मान लीजिए कि आपको सैलरी देनी थी दस हज़ार रुपये, आपको सैलरी देनी थी कितनी? दस हज़ार रुपये। आपने सिर्फ आठ हज़ार रुपया पे किया। आपने कितना रुपया पे किया? आठ हज़ार। तो इसका मतलब अभी दो हज़ार रुपया क्या है बेटा, आउटस्टैंडिंग पड़ा है कि नहीं पड़ा है? कितना पड़ा है? दो हज़ार रुपया आउटस्टैंडिंग पड़ा है कि नहीं पड़ा है? तो क्या एंट्री करेंगे सर यहाँ पे, देखिए जरा, सैलरी Account डेबिट कितने से? दस हज़ार से। कितना पे किया आपने? टू कैश, कितना पे किया? आठ हज़ार। और कितना आउटस्टैंडिंग हो गया? तो क्या लिखेंगे? आउटस्टैंडिंग सैलरी कितने से? दो हज़ार से। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? और सर मान लो सर, मान लो सर हमने दस हज़ार देना था लेकिन पंद्रह हज़ार दे दिया, अच्छी बात है, पंद्रह हज़ार दे दिया, तो इसका मतलब पाँच हज़ार आपके लिए क्या हो गया? प्रीपेड हो गया कि नहीं हो गया, है ना? तो एंट्री क्या होगी जरा देखो, सैलरी देना कितना था?
सर देना तो दस ही हज़ार था, तो यहाँ पे सैलरी Account डेबिट कितने से? दस हज़ार से, लेकिन आपने पे कितना कर दिया? टू कैश कितना पे कर दिया आपने? पंद्रह हज़ार। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा? प्रीपेड सैलरी Account डेबिट। कितने से बेटा? पाँच हज़ार से। कितने से आपका? पाँच हज़ार से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो अगर प्रीपेड सैलरी है, प्रीपेड एक्सपेंस है, तो उसका बैलेंस क्या हो जाएगा? डेबिट। और अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है तो उसका बैलेंस क्या हो जाएगा? क्रेडिट। बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा सबका? कोई ऐसा जो कहे सर अभी क्लियर नहीं हुआ, हो गया क्लियर बेटा? चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली हेडिंग सभी लोग डालेंगे journal entry related to the accrued income and advance income. ठीक है, यानी एक्रूड इनकम, एक्रूड इनकम और ये हो गया आपका क्या? एडवांस इनकम। अगला हेडिंग देखेंगे accrued income and advance income. ध्यान से समझिए, एक्रूड इनकम का मतलब क्या होता है कि आपको पैसा मिलना था। देखो बेटा, आपको कमीशन रिसीव होना था, आपको क्या रिसीव होना था? कमीशन। बीस हजार का कमीशन रिसीव होना था, लेकिन सिर्फ आपको पंद्रह हजार ही रिसीव हुआ है। तो इसका मतलब पाँच हजार अभी रिसीव होना बाकी है। पाँच हजार क्या हो गया? रिसीव होना बाकी है। तो ये पाँच हजार आपके लिए क्या हो जाएगा? एक्रूड इनकम हो जाएगा, एक्रूड कमीशन हो जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? तो अब देखिए एक्रूड कमीशन आपके लिए क्या होता है, एक बात बताइए, एक्रूड इनकम आपके लिए क्या होता है? एसेट्स होता है कि नहीं होता बेटा? एसेट्स होता है। तो इसका बैलेंस हम क्या करेंगे? डेबिट। और एडवांस इनकम आपके लिए क्या होता है? लाइबिलिटी। अभी कुछ देर में चर्चा करेंगे। तो इसकी फिर क्या एंट्री होगी जरा बताना मुझे। एंट्री क्या होगी? कैश Account डेबिट कितने से? पंद्रह हजार से। और टू कमीशन, कमीशन कितने से? भाई बीस हजार से मिलना था ना, तो पाँच हजार आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? एक्रूड, यानी यहाँ क्या लिखेंगे? एक्रूड कमीशन। क्या लिखेंगे बेटा? Accrued commission account debit, accrued commission account debit. Spelling लिख लीजिएगा, जगह नहीं थी इसलिए मैंने गिज बिचा दिया।
हाँ, गिच पिचा दिया। नहीं होता। बचपन में क्या करते थे हम, सच बताएं, हम तो बचपन में यही करते थे। कोई स्पेलिंग नहीं समझ में आती थी तो वही हम दो तीन ऐसे गिच पिचा देते थे। सोचते थे कि टीचरवा समझ जाएगा, लेकिन टीचर हमारे हमसे ज़्यादा समझदार, वो वहीं पे ऐसे क्या करते थे, अगर गिच पिचाया है तो हे ऐसे लिखते थे, इसे गोला करते थे, कहते थे विपुल मिश्रा यहाँ आओ, मैं कहता था गया आज। <laughs> ठीक है, तो जब भी मेरा क्लास में नाम अनाउंस होता था तो मैं जान जाता था कि आज शनिचर सवार है मेरे सर पे। ठीक है, चलो आगे देखेंगे। टीचर लोग पीटते थे, मेल टीचर पीटते थे, लेकिन फीमेल टीचर नहीं पीटती थी। ये बात सही है, ये बात सही, मैं मानता हूँ। ठीक है, यहाँ तक कि जो हमारी टीचर होती थी, एक मैम है, आ, क्या कहते हैं, नाम नहीं याद आ रहा है, सुलेखा मैम। तो सुलेखा मैम तो इतन, इतनी ज़्यादा अच्छी हैं, भगवान उनको बहुत लंबी उम्र दे, स्वस्थ रहें वो, इतनी अच्छी मैम है कि जब भी, भी हम कभी उदास होते थे तो आके हमको चॉकलेट खिलाती थी। ठीक है। <clears throat> और मैं आपको एक चीज़ और बताऊं, मैं आपको एक बात बताऊं, क्लास टेंथ प्रैक्टिकल होता है, बायो का प्रैक्टिकल अलग होता है, केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल अलग होता है और फिजिक्स का प्रैक्टिकल अलग होता है। ठीक है, क्लास टेंथ में, और तीनों मिला के बीस नंबर होते हैं। यही कहानी होती है ना, अभी भी यही होती है। तो जब मेरा टेंथ का प्रैक्टिकल था, मैंने बायो का दे दिया, फिजिक्स का दे दिया, बना था मेरा वो क्या कहते हैं, वो फाइल वाइल बनती है ना, वो बनती है, लेकिन केमिस्ट्री वाला मेरा बाकी था, क्योंकि केमिस्ट्री वैसे ही मेरी दुश्मन थी। उदास हैरान स्कूल की फील्ड में खड़े थे हम, मैम आई, कहीं क्या हो गया विपुल? मैंने कहा मैम वो केमिस्ट्री वाला मेरा नंबर ख़राब हो गया। कहीं काहे? कहे मैम फाइल नहीं बनी है और जो मैम है वो भी आप जैसी नहीं है। <laughs> कहीं कोई बात नहीं, चलो। आप यकीन नहीं मानोगे, उन्होंने अपने हाथ से दस में से दस दिया था। खैर भगवान उनको स्वस्थ रखे। ठीक है, अब देखो एक चीज़ जानो बेटा, क्या होता है मैं आपको बताऊं, जब हम लोग छोटे रहते हैं तो हमारी जो सोच रहती है वो भी बहुत छोटी रहती है। जैसे जैसे हम लोग बड़े होते हैं वैसे हमारी सोच का जो दायरा होता है वो बढ़ जाता है। अगर कोई टीचर हमको प्यार से कुछ भी बोल रहा है तो हम अक्सर उसके बारे में गलत सोच लेते हैं।
जबकि आपको ये सोचना चाहिए कि भैया हो सकता है कि वो टीचर मेरी बहन हो सकती है, ये भी तो हो सकता है। हम कभी बहन की नज़र से नहीं देखते, हम कभी माँ की नज़र से उनको नहीं देखते। क्यों? क्योंकि हमारी जो सोच है ना उस समय छोटी रहती है। लेकिन फिर जब हम बड़े होते हैं तो हम सोचते हैं अरे यार क्या गलती कर दी है। मैं ये नहीं कहता कि आप सब गलत हैं, हाँ वो उम्र ही साली गलत है, आप नहीं गलत हैं, उम्र ही गलत है, ये जानो आप, ठीक है। तो कोई भी टीचर अगर आपको प्यार से बात कर रहा है, ठीक है, तो ये मत सोचा करो कि वो आपको गलत नज़र से देख रहा है या गलत तरीके से कर रहा है, बड़े भाई की तरह वो आपको ट्रीट कर रहा हो। हो सकता है कि नहीं हो सकता? और मैं तो आपको बताऊं कि पिछली बार से मैंने अपने इंस्टीट्यूट में जितनी भी बच्चियां हैं सबसे राखी बनवाने का प्रोग्राम अनाउंस किया है। पिछली बार अगर आप आप लोग नहीं थे क्या? नहीं थे, नहीं थे आप लोग, यहाँ नहीं थे आप लोग, अभी तो आप लोग इलेवेंथ में हैं। तो bcom की जितनी भी बच्चियां हैं सबने मुझे राखी बांधी, सबने राखी बांधी। तो सीधी सी बात है, I am not, जब क्लास में हूँ तो टीचर हूँ, क्लास के बाहर आपसे कभी मिलूंगा तो आपका भाई बन के मिलूंगा, ठीक है, और मामा भी मिलकर बन मन के <laughs> ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, तो मामा उमा वाली बात बाद में, अभी आगे देखो एडवांस इनकम। तो एडवांस इनकम की बात करेंगे। आ, हाँ, तो जैसे आपको बीस हज़ार मिलना था, आपको मिल गया बेटा पच्चीस हज़ार, आपको मिल गया कितना? पच्चीस हज़ार। यानी आप यहाँ पे कैश एंट्री करेंगे कितना? कैश Account डेबिट कितने से? पच्चीस हज़ार से। कैश Account डेबिट कितने से? पच्चीस हज़ार से। और टू आपका कमीशन कितने से? कमीशन कितने से बेटा? बीस हज़ार से। और फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे? टू एडवांस कमीशन। क्या लिखेंगे बेटा? एडवांस कमीशन कितने से? पाँच हज़ार से। बराबर हो गया कि नहीं खेल? बराबर हो गया खेल। चलिए लास्ट दो पॉइंट और है बस, हो गया। Journal entry related to interest on capital, interest on capital and interest on drawing. अच्छा ये मैंने बता रखा है interest on capital and interest on drawing, कल ही बताया है आपको मैंने जब कैपिटल वाला पोर्शन पढ़ा रहा था।
बता रखा है ना, तो बस और क्या, इसी के साथ आपका journal entry भी यहीं पे क्या होती है, समाप्त होती है। चलिए आप लोग अपने आप को ताली बजाइए, खत्म होती है। ठीक है बेटा, तो journal entry और लेजर हम लोगों ने क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिया। अच्छा, हमारा जो नेक्स्ट रिवीजन रहेगा वो सुन लीजिए आपका कौन सा रहेगा। नेक्स्ट रिवीजन है हमारा journal entry, तो लेजर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट रिवीजन है हमारा, आ रहा है ना, ठीक है, हमारा जो नेक्स्ट रिवीजन रहेगा वो सब्सिडरी बुक का रहेगा। ठीक है, सब्सिडरी बुक सारा हम कल कंप्लीट करेंगे, आठ की आठों किताब। ठीक है, कैश वाली हो गई, वैसे कैश से ही रिलेटेड आता है। ठीक है, चलो तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलेंगे कल, तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, अपनी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। जय महादेव।